नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Magnet Brains. मैं हूं आपका maths mentor Rahul. Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are enjoying this session. Students, NTSE की आपकी तैयारी करवाने की जो जिम्मेदारी ली है Magnet Brains ने, उसमें आपके चारों टीचर्स यहाँ आपके सामने खड़े हैं। एंड अगर आप ध्यान से देखेंगे, हम लोग बहुत प्राउडली यहाँ खड़े हैं और हमारे जो ये प्राइड है, हमारा जो ये गर्व है, उसका पूरा श्रेय जाता है आपको, आप स्टूडेंट्स को, क्योंकि जितनी मेहनत आप लोग करते हैं हमारे साथ, जितनी लगन से आप लोग पढ़ते हैं, हम लोग का प्राउड फील करना तो बनता है। और आप सब इतनी मेहनत से पढ़ाई करते हैं, हमारे इस फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल को प्रमोट करते हैं, इसका यूटिलाइजेशन करते हैं, इसको यूज करते हैं एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करते हैं। ये हमारी सबसे बड़ी ताकत है जो हमें हमेशा अच्छा परफॉर्म करने के लिए आगे बढ़ाती है और प्रोत्साहित करती है। एंड यस, हमारा जो ड्रीम है कि भारत का हर बच्चा जो पढ़ना चाहता है वो अपने एजुकेशन को आगे बढ़ा सके, पढ़ सके बिना कुछ पैसा खर्चा किए हमारे साथ फ्री ऑफ कॉस्ट। और हमारे इस ड्रीम में कि भैया हम होंगे कामयाब, चाहे NTSE हो चाहे बोर्ड्स हो, हर वो विद्यार्थी जो हर एग्जाम में अच्छा करना चाहता है वो हमारे थ्रू अच्छा करे। ये हमारा जो गोल है, इसमें हम जरूर होंगे कामयाब, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा सपोर्ट रहेगा आप स्टूडेंट्स का। जितना ज़्यादा आप प्रमोट करेंगे हमारे चैनल को, जितना ज़्यादा आप सेशंस को शेयर करेंगे, हमारी वेबसाइट को, हमारे ऐप को प्रमोट करेंगे, उतना ज़्यादा हम अपने ड्रीम को अचीव कर पाएंगे। तो keep keep supporting, keep sharing. चलिए आज का सेशन हम शुरू करते हैं। आज का सेशन है हमारा, यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं previous year questions. कौन से ईयर के? तो भैया हमने पिछले सेशन में शायद जहां तक मुझे ध्यान है 16-17 के खत्म किए थे, तो अब हम फोकस करेंगे एक ईयर और नीचे, that is 15-16 पे, जहां पे हम उसमें जो भी सवाल आए थे अलग अलग स्टेट्स में उनको सॉल्व करेंगे। previous year question है हमारे कौन से टॉपिक के? algebra के, जो कि गणित का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि इसमें कक्षा 8वीं से लेकर 10वीं तक के बहुत सारे चैप्टर्स, जैसे linear equation in one variable, two variable, quadratic equations, वो सब इसमें काउंट होता है। तो काफी बड़ा पार्ट हो जाता है हमारे मैथमेटिक्स का ये, और इसलिए बहुत सारे क्वेश्चन इससे बनते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं हमारा आज का सिलसिला। आपको स्क्रीन तो दिख ही रही है, आवाज सुनाई दे भी रही है। पहला प्रश्न है यहाँ पे 2015-16 का, और देखिए वर्ड प्रॉब्लम है तो जरा ध्यान से पढ़ना है, समझना है, उसके बाद सॉल्व करना है, अपना जवाब निकालना है। चलिए क्या बोल रहा है यहाँ पे कि इन अ फ्लाइट ऑफ 600 किलोमीटर, एक फ्लाइट है जो कि कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है, 600 kilometre. It was slow down, धीरे हो गई थी ड्यू टू बैड वेदर, मतलब जो आपकी पहले की स्पीड थी और आपकी स्पीड में थोड़ा सा फर्क आ गया। कितना फर्क आ गया हो सकता है मैं आगे पता चलेगा। देखिए लिखा है अब आगे, इफ द एवरेज स्पीड, जो कि नॉर्मली स्पीड पे वो चलता है, भाई देखो जब भी आप कुछ कैलकुलेशन करते हैं तो हर बार एक एवरेज स्पीड लेके चलते हैं कि लगभग, जैसे एग्जांपल अगर आपसे कोई बोला जाए कि आपके घर से आपको सुपरमार्केट तक जाना है या फिर आपके घर से आपको किसी दूसरी जगह पे जाना है, तो आप लगभग टाइम बता देते हैं, क्योंकि आपको डिस्टेंस पता होता है, आपको अपनी एवरेज स्पीड पता होती है कि लगभग मुझे इतनी स्पीड पे चलता हूं मैं तो इतना टाइम लगेगा, ठीक है। तो एवरेज स्पीड जो थी उसको 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कम कर दिया गया, रिड्यूस्ड बाय लिखा है, ठीक है। अब यहां पे बहुत बार एग्जाम में यह होता है कि प्रश्न दिया जाता है रिड्यूस्ड टू, ठीक है, तो ये दो शब्दों से पूरा मायना बदल जाता है, ठीक है। रिड्यूस्ड बाय का मतलब है कि 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कम की गई, मतलब अगर पहले 600 थी तो अब 200 कम करके 400 हो गई, एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। जबकि आप कहते हैं कि रिड्यूस्ड टू 200 किलोमीटर, तो मतलब हो जाएगा पहले 600 थी अब 200 हो गई, ठीक है। एक बार मैं अगर फिर से रिपीट कर दूं तो मान लीजिए 600, फिर रिड्यूस्ड बाय लिखा है, रिड्यूस्ड बाय 200 मतलब 200 से कम की गई, तो 600 माइनस 200 मतलब 400। और अगर स्पीड है 600 और आपने लिख दिया रिड्यूस्ड टू 200, तो मतलब आपने इसको काट छाट के 200 के बराबर कर दिया, ये डिफरेंस है, ठीक है। तो जब भी आप सवाल पढ़ें कृपया शब्द का एकदम बारीकी से विश्लेषण करें कि कौन सा शब्द दिया है, कैसे लिखा है, उसके बाद जवाब मार्क करें, अन्यथा अगर आपने ये छोटी सी गलती कर दी ग्रामेटिकल तो आपके पूरे सवाल के मायने बदल जाएंगे, जवाब बदल जाएंगे और फिर आपको नंबर नहीं मिल पाएंगे। चलिए अब आगे क्या बोला जा रहा है, the time of the flight increased by 30 minute. अब ऑब्वियस सी बात है, जब आप स्पीड को कम करेंगे, धीमे चलेंगे तो आपको समय ज्यादा लगेगा। समय कितना लगा आपको, उन्होंने कहा 30 मिनट ज्यादा, ठीक है। The duration of the flight was, अब आपसे पूछ रहा है एक्चुअल ड्यूरेशन कितनी थी, मतलब जब असल में फ्लाइट चलती होगी, जब अपनी रेगुलर स्पीड पे चलती, मतलब अगर मौसम खराब नहीं होता तो कितना समय लगता। चलिए अब यहां पे दो तीन चीजें हैं। एक है आपका डिस्टेंस जो है दूरी, और वो फिक्स है कितनी, 600 किलोमीटर है कि नहीं, यस सर। अब आपकी स्पीड है कितनी, दो स्पीड है, तो भाई स्पीड वन लिख रहा हूं मैं एक्स, ठीक है। तो इस समय टाइम क्या होगा, तो सर टाइम हो जाएगा टी वन मतलब वाई। अब ये आपका नॉर्मल स्पीड नॉर्मल टाइम। अब आपसे क्या कहा जा रहा है कि यदि स्पीड जो नई स्पीड है एस टू लिख रहा हूं मैं, वो है 200 किलोमीटर कम, मतलब x माइनस टू हंड्रेड, तो आपका टाइम कितना हो गया सर, टाइम हो गया टी टू हो गया कितना, y plus half. Sir half कहां से आया, देखो लिखा है 30 मिनट्स। अब क्योंकि स्पीड किलोमीटर डिस्टेंस है किलोमीटर में, स्पीड है किलोमीटर पर आवर में, यहां पे भी देखो स्पीड लिखी है किलोमीटर पर आवर में, तो इसको अगर आप मिनट में लेके चलेंगे तो गलती हो जाएगी, ठीक है। इसलिए मिनट में लेके आप नहीं चल सकते, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उसे चेंज करना पड़ेगा किसमें, आवर्स में। तो जब आप 30 मिनट को आवर्स में चेंज करेंगे तो 30 मिनट मतलब कितना होता है, आधा घंटा होता है। तो वही हमने लिखा y प्लस हाफ।
अब कहानी क्या बन रही है सर? कहानी कुछ इस प्रकार है कि स्पीड होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम हमेशा। तो इस केस में x हो जाएगा 600 अपॉन y, या फिर आप लिख सकते हैं x y is equal to six hundred। एक आपको यह पता चल गया, ठीक है। दूसरी बात, यहां पे भी जो नई स्पीड है that is x minus two hundred would also be equal to 600 upon y plus 1 by 2। देखो वेदर खराब होने से स्पीड और टाइम पे फर्क पड़ेगा, डिस्टेंस उतना ही रहेगा, दोनों शहर के बीच की दूरी बढ़ या घट नहीं जाएगी अगर वेदर खराब है तो। ऐसा वेदर नहीं हुआ है कि जिससे शहरों के बीच की दूरी बढ़ जाए, हो सकता है हवा हो, बारिश हो, लेकिन उससे दो शहरों के बीच की जो दूरी है वो उतनी रहेगी 600। अब इसको हम सॉल्व करने का प्रयास करें। चलिए ये इक्वेशन तो लगभग अपने सॉल्विंग वाले एंड पे कि x इंटू वाई है 600 के बराबर। यहां पे हम चेक कर लेते हैं कितना सॉल्व हो सकता है और कैसे हम अपनी वैल्यूज तक पहुंच पाएंगे। चलिए तो x माइनस टू हंड्रेड और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे आप y plus one by two is equal to कितना, is equal to six hundred. चलिए आपने यहाँ पे सॉल्व किया तो आपको मिलेगा एक्स वाई, क्योंकि x इंटू वाई करेंगे आप, फिर आप करेंगे x इंटू हाफ तो हो जाएगा प्लस एक्स बाई टू, फिर माइनस टू हंड्रेड वाई और है यहाँ पे minus two hundred plus one by two, multiply करेंगे जब आप इसको टू से टू कैंसिल तो minus hundred is equal to six hundred, यही होगा। अब एक्स वाई की वैल्यू आपको पता है कितनी है सर, एक्स वाई की वैल्यू है 600, तो एक तो आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। कितनी लिखी है आपने यहाँ पे 600 प्लस एक्स बाय टू, ठीक है, माइनस दो सौ वाई माइनस सौ वुड बी इक्वल टू 600। अब क्योंकि दोनों तरफ 600 600 है, क्या मैं उसको कैंसिल कर दूं? सर बिल्कुल कर दीजिए, सॉरी। तो अब क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा यहां पे 600 600 कैंसिल। अब आपके पास इक्वेशन क्या रह गई सर, इक्वेशन अब रह गई हमारे पास यहां पे कि x plus x by two, x by two minus दो सौ वाई, ठीक है, minus hundred would be equal to zero, यही इक्वेशन रह गई अब। जी सर ये तो रह गई है, परंतु किंतु क्या इससे हमारा काम बनेगा, minus hundred is equal to zero, क्या इससे हमारा काम बनेगा सर? यहां पे अब हमें x की वैल्यू अगर हम चाहें तो रिप्लेस कर सकते हैं 600 बाय वाई, ताकि हमें इक्वेशन एक ही वेरिएबल में मिल जाए, ठीक है। या फिर आप चाहें तो y को भी रिप्लेस कर सकते हैं भाई 600 बाय x, एक ही बात है, इक्वेशन सेम वेरिएबल में आनी चाहिए बेसिकली। आपको चाहिए x बाई टू, तो इसी इक्वेशन को, इसी इक्वेशन को आप लिख सकते हैं x बाई टू। अब अब जब आपने यहां हाफ मल्टीप्लाई कर दिया तो यहां भी आप मल्टीप्लाई कर देंगे हाफ, तो कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा 300, ठीक है। तो x बाय टू माइनस यहां पे हो, x बाय टू की जगह मैं लिख रहा हूं 300 बाय वाई, तो 300 बाय वाई माइनस दो सौ वाई माइनस सौ वुड बी इक्वल टू जीरो। इसको अगर आप और सॉल्व करेंगे आपकी इक्वेशन बनेगी 300 माइनस दो सौ y square minus hundred y would be equal to zero. ये क्या हुआ, ये आपने लिया एलसीएम। तो भाई देखो यहां पे एक भी y नहीं था तो इंटू वाई हो गया, यहां भी एक भी y नहीं था तो इंटू वाई हो गया, तो ये आपको मिल रहा है। अब y इंटू जीरो करोगे आपको वहां पे जीरो मिल जाएगा, और इन तीनों में से आप चाहें तो 100 कॉमन ले सकते हैं, तो कुल मिला के बचेगा आपके पास 100 कॉमन ले या माइनस हंड्रेड ले लीजिए because y square वाली टर्म पॉजिटिव हो जाएगी। अब यहां नेगेटिव नहीं है लेकिन आपने ले लिया तो ये बन जाएगा नेगेटिव माइनस थ्री, ये नेगेटिव था आपने बाहर ले लिया तो पॉजिटिव बन जाएगा, ये नेगेटिव था आपने बाहर लिया तो पॉजिटिव बन जाएगा, और ये इक्वल टू जीरो। तो यहां से आपको मिलती है आपकी इक्वेशन जिसको हम अब यहां लिखेंगे बिकॉज हमारे पास जगह की है थोड़ी सी कमी। कितना हो जाएगा आपका यहां पर इक्वेशन सर, ये माइनस हंड्रेड साइड चेंज करेगा तो फिर से जीरो से डिवाइड मतलब जीरो ही हो जाएगा, तो कुल मिला के बचेगा two y square plus one y या plus y minus three would be equal to zero. अब आपको क्या निकालना है, अब आपको केवल जोड़ घटा के y की वैल्यू निकालनी है जो कि आपका समय बताएगा, क्योंकि x था डिस्टेंस और y था टाइम, सॉरी x था स्पीड और y था टाइम। तो चलिए स्क्रीन हम थोड़ी क्लियर कर देते हैं ताकि लिखने में आसानी हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद इरेजर महोदय, क्योंकि अगर ये ना होते तो हम कैसे सॉल्व करते। चलिए अब ऐसे दो नंबर हैं जिन्हें मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए सिक्स और ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए वन। बहुत आसान है, आपके आजू बाजू में ही आपके जवाब है। तो two y square plus two y minus three, sorry minus two y होगा और प्लस होगा थ्री वाई, तभी तो प्लस माइनस करने पे पॉजिटिव वाई आएगा, और माइनस थ्री यहां पे है इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों में से आप लेंगे टू वाई कॉमन, अंदर बचेगा वाई माइनस वन। आपने पूरा का पूरा टू वाई ले लिया तो टू आ गया, वाई बाहर आ गया, वाई स्क्वायर का एक वाई रह जाएगा, माइनस वन है यहाँ पे, प्लस थ्री आप कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा y minus one is equal to zero. अब इन दोनों में से आप y माइनस वन ले लेंगे कॉमन और टू वाई प्लस थ्री यहां पे आ जाएगा बचा हुआ, क्योंकि आपने y माइनस वन पूरा का पूरा ले लिया तो केवल टू वाई बचा, वहां केवल थ्री बचा। इनको जब आप सॉल्व करेंगे y की वैल्यू या तो आएगी वन या फिर आएगी माइनस थ्री बाई टू। और जितना गणित हमने पढ़ा है कॉमन सेंस के साथ कि भैया नेगेटिव कभी टाइमिंग नहीं हो सकती, टाइमिंग हमेशा क्या रहेगी, पॉजिटिव रहेगी। तो y की वैल्यू वन है, मतलब कितना है, एक घंटा होना चाहिए आपका उत्तर। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नहीं सर। तो भाई कंप्यूटर जी के साथ एक बार हम और देख लेते हैं उनका जवाब क्या रहा। वैसे हमारा जवाब है ए, एक घंटा। कंप्यूटर जी से और पूछ लेते हैं उनका जवाब क्या है। उनका जवाब भी है ए, वन आवर, मतलब हमने इस सवाल को सही सॉल्व किया है। एक क्विक रिकैप, क्या किया आपने? आपने स्पीड डिस्टेंस टाइम को फॉर्मूला यूज करते हुए अपने पूरे सवाल को सॉल्व किया। स्पीड डिस्टेंस टाइम से आपको जो दो सिचुएशन मिली थी, एक जब सब कुछ नॉर्मल है और दो जब सब कुछ थोड़ा बदल गया है, स्पीड कम हो गई, टाइम बढ़ गया, तो उसको यूज करते हुए आपने पूरे सवाल को सॉल्व किया। याद करने वाली बात एक तो ये कि भैया यहाँ समय मिनट्स में दिया है, इसको आपने चेंज करना है आवर्स में। उसके बाद इक्वेशन सॉल्व करते समय अगर कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन लेते हुए अपनी इक्वेशन को सिंपल बनाना है और दो वेरिएबल से एक वेरिएबल में रिड्यूस करना है, तभी आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो वो जो x y equal to six hundred था या फिर स्पीड था डिस्टेंस अपॉन टाइम, जो नेचुरल जो नॉर्मली केस में था, उसको हमने दो जगह पे यूज करते हुए अपने सवाल को खत्म किया। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्या बोल रहा है आपसे कि if x is equal to root three plus one by two, एक x है जिसकी वैल्यू है root three plus one by two, आपको बतानी है what is four into x cube plus two into x square minus eight x plus seven, इसकी वैल्यू आपको बतानी है। चलिए, तो या तो आप x की वैल्यू यहां पर सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, एक ऑप्शन ये है, ठीक है, पर लेकिन यहाँ पे x cube चाहिए तो उसका आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे देखो रूट थ्री है, तो सॉल्व करते समय थोड़ा ध्यानपूर्वक सॉल्व करना है आपको कि आपसे इजीली सॉल्व हो जाए। ठीक है, जैसे एग्जांपल के तौर पे यह है four x cube plus two x square minus eight x plus seven. ठीक है, आप चाहें तो पहले दोनों में से टू एक्स स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं। तो जब आप टू एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे आपके पास क्या बचेगा, जरा ध्यान देना सर, यहां फोर में से टू लिया तो केवल टू बचेगा, ठीक है, और एक्स क्यूब में से एक्स ले लिया तो केवल एक्स बचेगा, साथ में बचेगा प्लस वन क्योंकि आपने पूरा का पूरा टू एक्स स्क्वायर कॉमन लिया है। ठीक है, तो अब जो एक्स क्यूब का मेरे को डर लग रहा था वो डर अब नहीं लगेगा, पहली चीज। उसके बाद माइनस एट जो है इसमें आप सीधे सीधे वैल्यू रख दीजिए कितनी, root three plus one whole divide by two, यहां पे है प्लस सेवन। अब बस आपको करना क्या है सर, टू एक्स स्क्वायर, देखो एक्स आपके पास है, ठीक है, एक्स स्क्वायर आप निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा सर, वो हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन का स्क्वायर। देखो ये हम अलग से कर रहे हैं, ठीक है, ताकि हम टू एक्स स्क्वायर तक पहुंच सकें, और नीचे हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर। अब इसको आप यदि सॉल्व करेंगे एक्स स्क्वायर हो जाएगा इस तरफ, रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री, क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, तो ए स्क्वायर मतलब three, what is b square sir, one का स्क्वायर मतलब वन, टू ए बी मतलब two root three and whole divide by whole divide by four.
इसको अगर आप थोड़ा सिंप्लीफाई कर देंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। यहाँ पे हो जाएगा थ्री प्लस वन फोर और यहाँ पे two root three whole upon four. अब आप चाहें तो इसमें से टू कॉमन ले सकते हैं, तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, टू कॉमन ले लिए यहाँ पे फोर की जगह पे टू, क्योंकि टू आप कॉमन ले चुके हैं, और टू रूट थ्री में से टू कॉमन ले लिया तो केवल रूट थ्री बचेगा, होल डिवाइड बाय फोर है। टू और फोर यहाँ पे कैंसिल हो जाएंगे, केवल टू बचेगा। ये जो टू है अकेले यहाँ बोर हो जाएगा, इसको हम इस तरह भेज देंगे तो हमें डायरेक्टली टू एक्स स्क्वायर की वैल्यू मिल जाएगी। कितनी? टू प्लस रूट थ्री, या फिर आप इसको रूट थ्री प्लस टू भी लिख सकते हैं, क्योंकि वैसा ही पैटर्न ऊपर फॉलो हुआ है। देखो रूट थ्री प्लस वन, तो हमने वही पैटर्न फॉलो करते हुए घुमा फिरा के पूरा सॉल्व करके सिंप्लीफाई करके वैल्यू ला दी है किसकी, टू एक्स स्क्वायर की, that is root three plus two. तो आगे वाले पार्ट में तो हो गया root three plus two, two x की जगह रिप्लेस कर दिया। पीछे है यहां पे टू एक्स, तो देखो एक्स में अगर ये टू हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना बन जाएगा, ये टू एक्स ही बन जाएगा, जो कि होगा रूट थ्री प्लस वन के बराबर। इसको आप क्या करेंगे, इसको आप अंदर रिप्लेस कर देंगे तो आपको मिलेगा रूट थ्री प्लस वन जो कि है टू एक्स के बराबर, साथ में एक और प्लस वन है जिसे भूल ना जाना रे। क्यों भैया? क्योंकि टू एक्स प्लस वन था, आपने केवल टू एक्स की वैल्यू निकाली रूट थ्री प्लस वन, एक प्लस वन अगर भूल जाओगे तो पूरा जवाब गलत चले जाएगा। यहां पे ये जो टू और एट है ये आपस में हो जाएंगे कैंसिल, कितना बचेगा सर, ये बचेगा minus of four root three plus one plus seven, ऐसा कुछ बचेगा। अब इधर पे अगर आप देखें आपको यहां मिलेगा रूट थ्री प्लस टू और इसी में मल्टीप्लाई हो रहा है रूट थ्री प्लस टू, मतलब कुल मिला के वन प्लस वन हो गया टू और ये दोनों मिला के हो गए रूट थ्री प्लस टू का होल स्क्वायर। यहां आपको मिला minus four root three minus four plus seven, क्योंकि जो माइनस फोर था जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो साइन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो रूट थ्री भी माइनस फोर और वन के साथ भी माइनस फोर। चलिए ये हो जाएगा a root three plus two दो बार है तो हम उसको होल स्क्वायर लिख देते हैं, एक ही बात है ना, सेम चीज को स्वयं से मल्टीप्लाई करना ही तो स्क्वायरिंग कहलाता है। तो यहां हो जाएगा रूट थ्री प्लस टू का whole square minus four root three और यहां माइनस सात और माइनस चार प्लस सात है तो केवल प्लस तीन बचेगा। चलिए what is root three plus two का होल स्क्वायर जरा सॉल्व करके बताइए। सर ए स्क्वायर मतलब रूट थ्री का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मतलब टू का square plus two into root three into two minus four root three और ये प्लस थ्री तो साथ में चल ही रहा है, ठीक है। रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री, तो यहां पे क्या मिला अब आपको कुल मिला के जोड़ घटा के, सर रूट थ्री का स्क्वायर हो गया थ्री प्लस टू का स्क्वायर हो गया फोर, इधर आपको मिल रहा है टू टू जा फोर और इंटू रूट थ्री। अब इरेशनल और रैशनल का मल्टीप्लीकेशन तो हो नहीं सकता, तो टू टू जा फोर रहेगा बाहर रूट थ्री के साथ, तो आपको मिलेगा प्लस फोर रूट थ्री।
साथ ही में आगे है माइनस फोर रूट थ्री और plus three. Minus four three देखो पहले से भाई मैं घर से नहीं लाया, यहीं पे मिला है मेरे को minus four root three. Minus four root three plus root three, क्योंकि एक जैसे हैं दोनों हो जाएंगे कैंसिल, क्योंकि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। कुल मिला के क्या बचा सर, तीन और तीन हो गया छह, छह और चार हो गया दस, तो हमारा जवाब होना चाहिए टेन। क्या आपको ये समझ में आया? सवाल शुरू कहां से हुआ था देखो, और अगर आप यहां पे एक्स क्यूब को रखने की सोचते तो आपको रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर करना पड़ता। सर उसमें कौन सी बड़ी बात है? बड़ी बात यह है प्रभु कि रूट थ्री का क्यूब करोगे कैसे, रूट थ्री का क्यूब हो जाएगा root three into root three into root three, that is three root three. तो शायद उसके बाद सिंप्लीफाई करने में और कठिनाई जाए, पर जैसे ही आपने यहां पे थोड़ा सा दिमाग लगाया और कुछ कॉमन ले लिया, आपका सॉल्विंग पार्ट इजी हो जाता है। देखो जितना ज्यादा आप सबसे पहले स्टेप में दिमाग का इस्तेमाल कर लेंगे उतना कम आपको आगे करना पड़ेगा। टू बी ऑनेस्ट हमारा मेजोरिटी दिमाग पता है कहां लगेगा, ये वाले स्टेप में, पहले वाले में, इधर वाले में और फिर इधर पे। उसके बाद जैसे ही आपने यहां तक पहुंच गए, ये तो एकदम मक्खन है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, केवल गो विद द फ्लो, आगे सॉल्व करते जाओ, अपने आप आपको जवाब मिल जाएगा। पर यदि आप ये वाला स्टेप नहीं सीखेंगे, ये वाला स्टेप अगर आप नहीं करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है फिर आपको थोड़ी कठिनाई सहनी पड़ेगी। जवाब है इसका दस, एक बार हम मार्क कर देते हैं ऑप्शन बी टेन। कंप्यूटर जी से और पूछ लेते भाई, उनकी रजामंदी होना जरूरी, बिकॉज अकेले हमारे हाथ में तो ये है नहीं। चलिए कंप्यूटर जी का जवाब भी है ऑप्शन बी टेन, हरे रंग का मतलब है green signal. Let's move to next question. अब यहां पे देखो क्या बोल रहा है, स्टूडेंट्स ऑफ अ क्लास, एक कक्षा के विद्यार्थियों को क्या बोला गया कि स्टैंड करो रोज में, ठीक है। If one student is extra in a row, ठीक है, then, uh, there would be two less row. देखो क्या हो रहा है, एक कक्षा के विद्यार्थियों को मतलब छात्र छात्राओं को पंक्ति में खड़ा किया गया, ठीक है, रोज में। अब जब आप स्कूल के स्टूडेंट्स को खड़ा करेंगे, आपके पास कुछ रोज होंगी कि भैया दस रो में सारे स्टूडेंट्स खड़े हैं, यहां पे हमने रोज की संख्या मान ली एक्स। अब हर एक रो में कुछ फिक्स संख्या में विद्यार्थी होंगे, क्योंकि आपको एक सिमेट्री मेंटेन करनी है। ऐसा नहीं कि एक में पंद्रह, दूसरे में दस, तीसरे में पांच, चौथे में सात, नहीं, वो गंदा लगेगा। क्योंकि आप स्कूल में खड़े हैं प्रॉपरली तो रोज में आपको संख्या फिक्स रखनी पड़ेगी। तो number of students in each row, हर रो में कितने बच्चे हैं इन ईच रो, वो हमने फिक्स कर दिया, ठीक है, क्योंकि हमें सिमेट्री यहां मेंटेन करनी है, अदरवाइज तो फिर सवाल पूरा वेग हो जाएगा। तो वो हमने मान लिया y, x with x rows थी, वाई स्टूडेंट थे। मान लो अगर पचास विद्यार्थी हैं तो आपने पांच रो में उनको खड़ा किया है, हर रो में दस बच्चे, कुछ इस प्रकार। तो एक्स हो गया नंबर ऑफ रोज, पांच रोज में हर रो में दस बच्चे, ठीक है। चलिए तो इसी प्रकार यदि हम चलेंगे तो टोटल स्टूडेंट्स कितने हो जाएँगे? सर टोटल स्टूडेंट्स हो जाएँगे भाई जितनी रोज हैं, कितनी रोज हैं, एक्स रोज है, मतलब एक्स पंक्तियों में खड़े, हर रो में कितने विद्यार्थी हैं, तो भाई वाई विद्यार्थी हैं, तो एक्स वाई, ठीक है। ये आ गया टोटल स्टूडेंट्स की भैया एक्स रोज, हर एक रो में इतने विद्यार्थी, तो कुल मिला के हो गए एक्स इंटू वाई। एग्जाम्पल के तौर पे 10 रो और हर एक रो में 7 विद्यार्थी, तो कुल मिला के कितने विद्यार्थी हो गए, 70, 70, ठीक है। कैसे निकाला आपने, मल्टीप्लाई करके। चलो अब कहानी में ट्विस्ट क्या आ रहा है, तो भाई कहानी में ट्विस्ट ये है कि वन स्टूडेंट इज एक्स्ट्रा, मतलब अब टीचर ने क्या बोला, हर एक रो में एक स्टूडेंट एक्स्ट्रा कर दिया, मतलब अगर पहले आपके पास y थे स्टूडेंट्स तो अब हो जाएँगे एक एक्स्ट्रा, मतलब y प्लस वन, ठीक है। तो number of students now, number of students, ठीक है, नाउ कितने हो गए, अब क्या हो गए सर, पहले केवल y थे, अब हर एक रो में एक विद्यार्थी को बढ़ा दिया तो y प्लस वन हो गए। अच्छा ये बच्चे कहाँ से लाए हैं भाई, ये बाहर से तो लाए नहीं होंगे, स्कूल के ही विद्यार्थी होंगे, ठीक है। तो अब जब आपने स्टूडेंट्स बढ़ा दिए तो रोज पे कुछ ना कुछ अफेक्ट पड़ेगा, जी हाँ बिल्कुल पड़ा है। देखिए टू रो लेस, मतलब जब आपने विद्यार्थियों की संख्या बढ़ा दी हर एक रो में, तो जो एक्स्ट्रा बच्चे लगाए गए हर एक रो में, उससे क्या हुआ, आपकी दो रो कम हो गई, क्योंकि ये दो रो के बच्चे कहाँ हो गए, ये पहले वाली रोज में एडजस्ट हो गए। तो अब नंबर ऑफ रोज कितना हो जाएगा, तो अब यहाँ पे लिख रहे हैं रोज नाउ, अब कितनी हो गई सर, पहले x थी, अब x माइनस टू हो गई। अब आगे क्या बोल रहे हैं आपसे, if one student is less in a row, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, यहाँ लिख रहा हूँ मैं केस वन, ठीक है, ये लिखा मैंने केस वन, ये भी लिखा मैंने number of rows in case one, देखो दो केस है ना। अब दूसरे केस में क्या बोल रहा है, if one student is less, अब की बार हर स्टूडेंट एक रो में एक स्टूडेंट कम कर दिया, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ये क्या हो गया, ये हो गया केस टू। केस टू में क्या हो रहा है, एक विद्यार्थी कम कर दिया तो माइनस कर देंगे। अब जब ये विद्यार्थी आपने हटाए कि भैया पीछे वाली लाइन हट जाओ, तो उन सबको नई लाइन में बनाना पड़ेगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, रोज इंक्रीज करनी पड़ेगी। कितनी रोज हो गई, अब तीन ज्यादा हो गई, ठीक है। तो रोज इन केस टू, दूसरे केस में क्या कर दिया, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं सपोज टीचर्स की एक्स प्लस थ्री, ठीक है। ये आपको दोनों केस समझ में आए, यस सर। अच्छा दोनों ही केसेस में क्या आपके टोटल विद्यार्थी कम या ज्यादा हो जाएँगे? नहीं सर, स्कूल में जितने विद्यार्थी थे उन्हें ही अरेंज किया जा रहा है, तो टोटल विद्यार्थी एक्स वाई ही रहेंगे। क्या ये इकलौता तरीका है टोटल विद्यार्थी निकालने का? नहीं सर, टोटल विद्यार्थी केस वन में भी उतने ही रहेंगे और तरीका भी वही रहेगा। तो टोटल स्टूडेंट्स अगर मैं केस वन की चर्चा करूँ तो भाई कितनी रोज है, एक्स माइनस टू, और एक हर एक रो में कितने विद्यार्थी हैं, तो वाई प्लस वन।
क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। ऐसे ही दूसरे केस में क्या होगा, तो सर उसमें भी हो जाएगा टोटल स्टूडेंट्स कितने हो जाएंगे सर, टोटल स्टूडेंट्स हो जाएंगे केस टू में, जैसे पहले दो केसेस में है, मतलब एक नॉर्मल केस और एक नया केस, जो दूसरा केस बनाया कि x plus three would be n into y minus one, इतनी रोज, हर एक रो में इतने विद्यार्थी, तो मल्टीप्लीकेशन। अब आप क्या करोगे, इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, आपको क्या मिलेगा सर, यहां से मिलेगा हमें is equal to x into y हो जाएगा एक्स वाई प्लस एक्स, ठीक है, माइनस टू वाई, और ये हो जाएगा माइनस टू। कैसे आया sir, x into y x y minus two y plus x into one हो जाएगा केवल एक्स, और माइनस टू इंटू वन करने पे माइनस टू। नीचे यहां पे भी हो जाएगा एक्स वाई कितना सर, ये हो जाएगा एक्स इंटू वाई फिर minus x plus three y, और यहां पे हो जाएगा कितना minus three plus one in, देखो plus three into minus one है तो कितना हो जाएगा माइनस थ्री। अच्छा ये भी टोटल स्टूडेंट्स, ये भी टोटल स्टूडेंट्स, ये भी टोटल स्टूडेंट्स, क्या हम इन तीनों इक्वेशन की मदद से अपना जवाब निकाल सकते हैं? चलिए अगर हम बाकी चीजों को हटा दें फिलहाल के लिए, जो कि हमारे पास एक्स्ट्रा है, क्योंकि जगह कम है तो लिखने के लिए हमें जगह चाहिए, इसलिए हम बाकी सारी चीजों को हटा रहे हैं। केवल हम अपने अब मेन मुद्दे पे यदि आ जाएं तो भाई टोटल स्टूडेंट्स हर जगह सेम ही रहेंगे। पहले वाले केस में ये हमें मिले थे केस वन से, तो केस वन वाले केस में स्टूडेंट्स कितने थे, तो भाई केस वन में है X Y plus X minus two Y minus two, और केस टू में है X Y minus X plus three Y minus three. इन दो इक्वेशन से हमें काफी हेल्प हो जाएगी। अच्छा ये टोटल स्टूडेंट्स किसके बराबर हैं सर, जितने पहले थे, मतलब जब पहला वाला अरेंजमेंट था तब भी इतने ही थे, तो क्या मैं इसको एक्स वाई के बराबर बोल दूं? भाई बात तो बराबर ही है ना, क्योंकि ये भी टोटल स्टूडेंट है लेकिन ये अलग सेटअप के हिसाब से है, ये भी टोटल लेकिन अलग सेटअप के हिसाब से है। इससे आपको क्या सफलता मिलेगी सर, यहां से हमारा एक्स वाई एक्स वाई हो जाएगा कैंसल, ऊपर से एक इक्वेशन आएगी x minus two y equal to two, और यहां पे आपकी इक्वेशन बनेगी कि minus x plus three y is equal to three. ये कहां से आया sir, minus two side change करेगा तो plus two, minus three side change करेगा तो प्लस थ्री। अब क्या हम इनको सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। यदि मैं इन दोनों को सीधे सीधे ऐड कर दूं तो एक्स और माइनस एक्स ऐड होने पे हो जाएगा जीरो, तो यहां पे आप क्या लिखेंगे, शून्य लिखेंगे।
तो ये हो जाएगा शून्य। Minus two y plus three y आप ऐड कर रहे हैं तो प्लस माइनस माइनस तो केवल y बचेगा। दो और तीन को जब ऐड किया जाएगा तो आपको मिलेगा यहाँ पे पांच। Y की वैल्यू कुल मिला के हो गई पांच। क्या हम केवल y की वैल्यू निकाल के संतुष्ट हो सकते हैं? नहीं सर, x की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी, वो कहां से आएगी? सर ये दो इक्वेशन है, कोई सी भी एक यूज कर लीजिए। चलिए आपकी बात मानते हुए x minus two y equal to two में मैं y की वैल्यू रख रहा हूं पांच, तो यहां से मिला x minus two into पांच इज इक्वल टू दो, x minus दस इक्वल टू दो, x इक्वल टू दो प्लस दस जो कि हो जाएगा बारह के बराबर। आपको क्या बोला गया? टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकालना है। तो भाई स्टूडेंट्स का टोटल नंबर क्या था सर? वो था टोटल स्टूडेंट्स की संख्या थी x इंटू वाई, जितनी रोज और हर एक रो में कितने विद्यार्थी। तो बारह रोज, हर एक रो में पांच विद्यार्थी, तो बारह इंटू पांच मतलब जवाब कितना होना चाहिए सर? जवाब होना चाहिए ट्वेल्व फाइव सिक्सटी, जो कि है हमारा यहाँ पे ऑप्शन सी साठ। क्या हम इसको अपने उत्तर के रूप में मार्क कर दें? जी सर। देखो यहाँ पे था वर्ड प्रॉब्लम, लेकिन थोड़ा सा घुमा रहा था आपको, लेकिन अगर आपने अच्छे से दोनों केसेस को आइडेंटिफाई किया और अपने बेसिक कॉन्सेप्ट को मजबूत रखा कि कैसे इक्वेशन से निकालनी है इंफॉर्मेशन, तो आसानी से आपको आपका जवाब मिल जाएगा। एक बार कंप्यूटर जी से और पूछ लेते हैं, देखिए उनका जवाब भी है ऑप्शन सी सिक्सटी, मतलब यहां पे यह प्रश्न हो जाता है समाप्त। हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब देखो यहां पे क्या बोल रहा है आपसे कि x is equal to है टू प्लस टू की power one by three plus two की पावर टू बाई थ्री, और आपको निकालना क्या है x cube minus six x square plus six x. ये सवाल दिखने में जितना खतरनाक है, यदि आप इसकी पहली ट्रिक समझ जाएंगे तो आसानी से आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा। अब देखो यहां पे आपको चाहिए क्या सर? चाहिए x का क्यूब। तो क्या हम एक्चुअली यहां पे x का क्यूब कर दें और क्या उससे हमें कुछ फायदा होगा? सर यदि हम यहां पे x का क्यूब करेंगे तो हमें यहां पे मिलेगा टू प्लस टू की power one by three plus two की पावर टू बाई थ्री का whole cube, a plus b plus c का होल क्यूब। क्या ऐसी कोई आइडेंटिटी अब तक आपने पढ़ी है? नहीं सर। थोड़ा सा यहां पे फिर मुश्किल हो जाता है। तो सर क्या करें, क्या इसको हम इस तरीके से नहीं अप्रोच करेंगे? देखो अब अगर आप ऐसे सोचेंगे तो भैया इसको ऐसे तो कर पाना मुश्किल है, इसलिए हम थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करेंगे। हम क्या करेंगे, हम वो लोग जिनकी पावर या वो वेरिएबल्स या एक्सप्रेशंस या नंबर्स जिनकी पावर एक जैसी है या फिर एक जैसी दिखने वाली है, उन्हें एक तरफ ले लेंगे। अर्थात ये जो टू है इसको मैंने यहां भेज दिया, तो प्लस टू साइड चेंज करेगा तो माइनस टू, इस तरफ आपके पास बचा टू की power one by three plus two की पावर टू बाई थ्री। अब इससे क्या बेनिफिट हुआ सर? इससे बेनिफिट ये हुआ कि यहां पे हमारे पास आ गया है a माइनस बी, यहां पे है, यहां पे दो टर्म्स है जिनके पास वन बाई थ्री और टू बाई थ्री पावर है। अब यदि हम इनका क्यूब करते हैं तो न सिर्फ क्यूब करने में आसानी होगी, मतलब वो चीजें होंगी जो हमें पता है, बल्कि शायद यहां पे सिंप्लीफाई भी हो जाएंगे, क्योंकि ये जो डिनोमिनेटर में थ्री पावर है इसको एडजस्ट करने के लिए ऊपर पावर थ्री है। ये यहां पे है a माइनस बी का होल क्यूब, ना कि स्क्वायर। आपको a माइनस बी का होल क्यूब करना आता है, वो होता है a cube minus b cube minus three a b, तो three a b that is three into x into two bracket के अंदर a माइनस बी, तो x minus two is equal to, इस तरफ क्या होगा आपके पास सर, यहां भी होगा a प्लस बी का whole cube that is a cube मतलब टू की पावर वन बाय थ्री का whole cube plus b cube, तो टू की पावर टू बाय थ्री का होल क्यूब प्लस कितना three a b that is three into two की power one by three into two की पावर टू बाय थ्री और a plus b, a plus b मतलब टू की power one by three plus two की पावर टू बाय थ्री, यही है ना। तो a प्लस बी भी आ गया, सब कुछ आ गया। अब जितना सिंप्लीफाई हो सकता है उतना करेंगे, जहां पे हम अटक जाएंगे वहां पे देखा जाएगा। चलिए x cube minus two cube, तो ये तो एज इट इज रहेगा, x cube minus two cube मतलब एट, यहां पे है three into x into two जो कि हो जाएगा सिक्स, क्योंकि थ्री टू जा होता है सिक्स एक्स ब्रैकेट के अंदर एक्स माइनस टू, इसको थोड़ा सा हम नीचे करके लिख लेते हैं ताकि आगे का स्टेप भी कंप्लीट कर पाए। तो x cube minus eight minus six x into x minus two, ऐसा ही कुछ होगा, ठीक है। इस तरफ है आपके पास, अब ध्यान से देखोगे भैया वन बाय थ्री और थ्री जो है, तो जब ब्रैकेट के अंदर और ब्रैकेट के बाहर पावर होती है वो एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो जाती है। तो बेसिकली यहां पे होगा one by three into three, three से थ्री कैंसिल, केवल टू की पावर वन बचेगा। तो यहां आपने लिखा टू की पावर वन, वहां पे भी जब आपका थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा टू की पावर टू, कुछ इस प्रकार, ठीक है। यहां पे साथ में क्या हो जाएगा सर, प्लस थ्री इंटू, जब बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है, जब बेस सेम हो तो क्या हो जाती है, पावर ऐड हो जाती है। तो ये हो जाएगा थ्री इंटू कितना सर, पावर ऐड मतलब टू की power one by three plus two by three, बेस सेम तो पावर ऐड। और जो टू की power one by three plus two की पावर टू बाई थ्री बचा, उसको यदि हमें x के टर्म्स में लाना है तो उसकी वैल्यू हमें पहले से पता है कि भाई टू की पावर वन बाई थ्री और टू की पावर टू बाई थ्री का एक और नाम है x माइनस टू। तो बेसिकली ये जो ब्रैकेट के अंदर की वैल्यू है इसे आप रिप्लेस कर देंगे किससे, x माइनस टू से, क्योंकि उन दोनों को जोड़ने पे हमें पहले से पता है कि x माइनस टू आता है, तो हमने रिप्लेस कर दिया ताकि पूरा हमारा क्वेश्चन किसके टर्म्स में आ जाए, x के टर्म्स में आ जाए, नंबर के टर्म्स में आ जाए, कुछ भी पावर्स ना बचे ज्यादा। चलिए थोड़ा और अगर सिंप्लीफाई करें तो x क्यूब माइनस एट ये हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, क्योंकि x इंटू एक्स हो जाएगा x square. Minus six into minus two करोगे आपको मिलेगा माइनस ट्वेल्व एक्स, ठीक है। इधर पे टू की पावर वन मतलब टू, टू की पावर टू मतलब फोर, और ये हो जाएगा three into what is this sir, base same हो तो पावर ऐड, वन बाई थ्री और टू बाई थ्री को ऐड करेंगे तो थ्री बाई थ्री हो जाएगा, कैंसिल करने पे वन बचेगा, तो ये three into two into x minus two इतना ही बचेगा आपके पास। बस अब थोड़ा और इसको सिंप्लीफाई करना है, तो चलिए यहां पे x cube minus eight minus six x square minus twelve x, यहां पे हो जाएगा चार और दो छह, ठीक है, प्लस यहां पे है थ्री टू जा कितना हो जाएगा सिक्स और एक्स माइनस टू। अब बस आप क्या करेंगे सर, इसको जितना सिंप्लीफाई हो सके उतना करके अपना फाइनल उत्तर बता देंगे, क्योंकि देखो काफी कुछ तो आ गया है, एक्स क्यूब आ गया है, माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया है, अब केवल एक प्लस सिक्स एक्स बाकी है, वो और आ जाए तो हमारा काम काफी आसान हो जाएगा, है कि नहीं। चलिए अब उसको ढूंढने का प्रयास करते हैं, वो कैसे आएगा हमारे पास। तो सर इसको यदि हम थोड़ा और सॉल्व करें तो x cube minus eight minus six x minus twelve x, यहां से आपको मिलेगा six plus six x minus twelve. यदि कुछ कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल करिए, नहीं हो रहा है तो हम फिर उसको और मेहनत करके अपने आप आंसर को सिंप्लीफाई करेंगे। सर यहां पे माइनस एट और ट्वेल्व है, ये तो कैंसिल हो सकते हैं, तो माइनस एट अगर वहां जाएगा तो हो जाएगा प्लस एट, तो आपके पास क्या बचेगा, तो सर हमारे पास बचेगा x cube minus six x square plus twelve x, ये plus twelve sorry minus twelve x है, माइनस ट्वेल्व एक्स। एक बार दोबारा चेक करो सर, ये माइनस माइनस तो ये प्लस हो जाएगा, sorry sorry this would be plus twelve x, वही तो प्लस ट्वेल्व एक्स, बिकॉज ये माइनस सिक्स एक्स जब माइनस टू से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस ट्वेल्व एक्स अब यहां पे इक्वल टू कितना सर, बारह में से छह गया तो केवल माइनस छह बचेगा, और ये प्लस छह एक्स था ये यहीं पे रहेगा, और यहां से हम माइनस एट को लेके आएंगे तो वो प्लस एट हो जाएगा।
एक और स्टेप और हमारा जवाब हमें मिल जाएगा x cube minus six x square plus twelve x. ये जो प्लस छह है साइड चेंज करेगा तो माइनस छह, आठ में से छह गया तो दो बचेगा। जोड़ घटा के काट पीट के कितना बचेगा सर, कुछ करने पे x cube minus six x square, बारह में से छह गया तो केवल छह बचेगा, और इन सबको जोड़ घटाने पे उस तरफ आएगा टू। और ध्यान से देखिए इसके ठीक बाजू में यही तो हमसे पूछा गया था कि what is x cube minus six x square plus six x, तो उसकी वैल्यू आई टू के बराबर। लेकिन ध्यान रखना एकदम बारीकी से करना है, देखो हल्की सी मिस्टेक अगर हो जाती है तो पूरा गलत चले जाता है, लेकिन जब आप अगर तरीके से सॉल्व कर रहे हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कहीं ना कहीं कुछ गलती है। तो प्लीज अपनी आँख कान खुले रख के सवाल को सॉल्व करें, ज्यादा आसानी से आपको आपकी गलती मिलेगी और आपको आपका जवाब सही मिलेगा हर बार। ए की वैल्यू आएगी टू, मतलब इस पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू आएगी टू के बराबर, जो कि यहां पे है हमारा ऑप्शन ए टू। सॉल्व कैसे किया आपने, ए माइनस बी का होल क्यूब यूज किया, लेकिन उसके पहले आपने ये सोचा कि किस तरीके से अपने जवाब तक पहुंचा जाए। तो पहला स्टेप यही था कि आपने इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके सॉल्व करना स्टार्ट किया। अगर डायरेक्टली आप एक्स का क्यूब करते तो शायद बहुत मुश्किल हो जाती हमें, ठीक है। कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं उनका जवाब क्या आ रहा है भाई, उनका जवाब भी है ऑप्शन ए, हमारा जवाब भी है ऑप्शन ए, मतलब यह सवाल हो जाता है यहाँ पे समाप्त। हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब अगला प्रश्न क्या है हमारा, देखो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। <clears throat> इफ यदि, यदि x माइनस फोर एक फैक्टर है, यदि x माइनस फोर क्या है, फैक्टर है इस गिवन पॉलिनोमियल का, तो आपको किसकी वैल्यू बतानी है, वैल्यू ऑफ ए बतानी है। एनसीईआरटी कक्षा नवी की गणित की किताब में यह सवाल आपको बहुत बार देखने को मिल जाएगा। तो यदि आप NTSE की तैयारी कर रहे हैं और आपने क्लास नाइन की मैथ्स रिवाइज नहीं की है तो ना ऐसा ऐसी गलती या फिर ऐसा अपराध ना करें, कृपया नाइन्थ की मैथ्स और टेंथ की मैथ्स अच्छे से पढ़ लें। इनफैक्ट एट्थ की भी थोड़ी रिवाइज कर ले ताकि आपको सारी चीजें एकदम फ्रेश रहें, ठीक है। चलो इसको सॉल्व कैसे करेंगे सर, फैक्टर होने का मतलब है यहां से जो हमें x की वैल्यू ज्ञात होगी that is x equal to four, कहां से मिली सर, माइनस फोर को हमने पहले हमारे एक्चुअल फैक्टर को जीरो से इक्वेट किया तो सॉल्व करने पे x की वैल्यू आई फोर। और यदि ऐसा हुआ है, यदि ये फैक्टर है तो क्या होगा असल जीवन में सर, असल जीवन में ये होगा कि जैसे ही p ऑफ x में, जैसे ही p ऑफ x में x की वैल्यू फोर रखी जाएगी वैसे ही पॉलिनोमियल हो जाएगा शून्य के बराबर। और इतना हमारे लिए काफी है, इतना हम करेंगे तो हमें आसानी से a की वैल्यू मिल जाएगी। चलिए आपको रखनी है x की वैल्यू फोर, तो p ऑफ फोर हो जाएगी five into four cube minus seven into four square minus a into four minus twenty eight. और ऐसा करने पे क्या हो गया, आपका जवाब हो गया, यह पूरा पॉलिनोमियल हो गया शून्य के बराबर, क्योंकि फैक्टर था, फैक्टर नहीं होता तो ये शून्य के बराबर नहीं होता।
Five into four cube, sixty four into five करना है तो फाइव इंटू सिक्सटी फोर करना पड़ेगा, फोर का क्यूब है sixty four, minus seven into four square मतलब सोलह, माइनस कितना four a minus twenty eight is equal to zero. अब फोर ए को आप उस तरफ ले जाइए तो आपके पास बचेगा six five five four twenty, zero यहां टू पर छह पंजे तीस और तीन सौ बीस हो जाएगा यहां पे three twenty, five four twenty, zero यहां टू पर सिक्स फाइव थर्टी और टू थर्टी टू, माइनस यहां पे है सेवन सिक्स फोर्टी टू, टू यहां फोर ऊपर seven one seven eight nine ten eleven, एक सौ बारह minus twenty eight is equal to four a. Negative था, साइड चेंज किया, पॉजिटिव हो गया, इसलिए माइनस की जगह हो गया वहां पे प्लस। चलिए 320 में से आपको क्या माइनस करना है सर, 112 और 28 को ऐड करेंगे तो आएगा 140, आठ और दो दस, दो और एक तीन चार, इनको यदि हम माइनस करेंगे शून्य, बारह में से चार गया तो कितना बचेगा, आठ बचेगा, तीन की जगह आ जाएगा दो, दो में से एक गया तो एक, मतलब 180 बचेगा। एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं, जी हाँ सर बिल्कुल 180 बचेगा और ये है एक्स फोर ए के बराबर, तो 180 डिवाइड बाय चार करने पे हमें मिलेगी ए की वैल्यू कितनी, तो जब आप डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा यहां पे फोर वन जा फोर, नहीं कितना, फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फाइव जा ट्वेंटी, क्या फोर्टी फाइव मिलेगी ए की वैल्यू? यस सर, हमारे पास ऑप्शन बी में दिख रहा है हमें 45, तो उसको हम मार्क कर देंगे। कैसे सॉल्व किया आपने? फैक्टर थ्योरम का यूज करके। लेकिन क्या अकेले हमारे बोलने से जवाब सही हो जाता है? नहीं सर, एक बार वेरिफिकेशन जरूरी है। देखो यहाँ पे भी ऑप्शन बी के सामने लग रहा है हरे रंग का टिक, ग्रीन मतलब आगे बढ़ने का सिग्नल, ये तो हमेशा जीवन में होता है। अगला प्रश्न है यहाँ पे कि यदि x प्लस वाई है सेवन और दूसरी इक्वेशन है three x minus two y equal to eleven, आपको x की वैल्यू बतानी है। <clears throat> कैसे बताओगे सर? दोनों इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, हमें हमारा जवाब मिल जाएगा। बहुत बढ़िया। अब देखो x की वैल्यू बतानी है तो कई बार इंसान क्या करता है, रिप्लेस करते करते x को ही रिप्लेस कर देता है, तो ऐसी गलती ना करें क्योंकि फिर आपको मेहनत करनी पड़ेगी, फिर दोबारा y की वैल्यू रख के x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। यहां पे कोशिश करें कि आप सीधे सीधे पहले y को रिप्लेस कर दें। अब देखो यदि रिप्लेस करना है तो दोनों का कोएफिशिएंट सेम होना चाहिए, वो करने के लिए आपको इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू से। X इंटू टू करोगे two x, y into two करोगे two y, seven into two करोगे फोर्टीन। क्या करना है अब इन सबको ऐड करना है, ठीक है, क्योंकि सर ऐड करेंगे तभी प्लस माइनस माइनस होके कैंसिल हो जाएगा। यदि आप सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो ये प्लस बन जाएगा माइनस, तो माइनस माइनस ऐड होके वैल्यू बढ़ जाएगी, जबकि आपको हटाना है वहां से y को। तो जब आप ऐड करेंगे तीन और दो हो जाएगा पांच, माइनस दो प्लस दो कैंसिल होके हो जाएगा शून्य, चौदह और ग्यारह हो जाएगा पच्चीस, क्योंकि चार और एक पांच, एक और एक दो। x की वैल्यू सीधे सीधे पच्चीस डिवाइड बाय पांच, जो कि है स्वयं पांच के बराबर।
क्या आपको ये समझ में आया? जी सर। X की वैल्यू पांच मतलब ऑप्शन ए सबसे सही लग रहा है हमें यहाँ पर। सीधा सीधा सवाल था, कोई ज्यादा यहाँ पे हमें कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ी, केवल एक इक्वेशन को हमने वहां पे थोड़ा सा चेंज किया, थोड़ा सा मॉडिफाई किया और फिर सॉल्व करके अपना आंसर बता दिया। लेकिन एक बार हम क्या करेंगे, कंप्यूटर जी से पूछ लेंगे, उनका जवाब भी ऑप्शन ए है, मतलब हमारे पास पूरी पूरी आजादी अगले प्रश्न की ओर बढ़ने की। अब यहां पे आपसे बोला गया है कि यदि x की power a is equal to y है, y की power b is equal to z है और z की power c equal to x है, तो इनमें से कौन सा वाला स्टेटमेंट सबसे सही है। अब देखो पहला स्टेटमेंट क्या है, x power a is equal to y, दूसरा statement y power b equal to z, तीसरा है z power c equal to x। सोचने वाली बात यह है यहां पे कि कहानी शुरू भी x पे हो रही है, खत्म भी x पे हो रही है, मतलब कुछ ना कुछ कनेक्शन होगा तभी तो ऐसा हो रहा है। भाई तुम जा रहे हो भोपाल से लखनऊ, लखनऊ से वाराणसी, वाराणसी से पटना, पटना से वापस भोपाल आ रहे हो, तो मतलब कनेक्शन तो है ना, तभी तो जाके वापस आ रहे हो। तो बस वही कनेक्शन ढूंढना है। अब जैसे पहले से दूसरे स्टेप पे आप कैसे जाएंगे, सर दूसरे स्टेप में y की पावर b मांग रहा है, तो पहले वाले में भी y की पावर b कर देते हैं। किस प्रकार सर, देखो इक्वेशन है तो हम दोनों तरफ सेम चीज मल्टीप्लाई या डिवाइड कर सकते हैं, इनफैक्ट पावर में भी ला सकते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूं, अगर मैं यहां पे पावर b करूंगा तो यहां पे भी पावर b कर सकता हूं कि भाई इसको हमने b टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो इस तरफ भी आप b टाइम्स मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्योंकि दोनों आपस में बराबर हैं। यहां से आपको क्या मिला कि भाई x पावर ए बी हो जाएगा y पावर b के बराबर, और y पावर b किसके बराबर है, z के बराबर है। तो कहानी क्या आके रुक गई कि भैया x ए बी हो जाएगा z के बराबर। अच्छा अब जब आप z को देखते हैं तो z x से कनेक्टेड है कैसे, सर z की पावर c है x के बराबर, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए होगा सर, z की पावर c, वो कैसे आएगा, तो सर दोनों तरफ पावर c कर दीजिए। अब जब इसकी पावर और उसकी पावर एक जैसी कर दी जाएगी, मतलब एक सीमित संख्या से बढ़ा दी जाएगी दोनों तरफ, तो भी वो बराबर रहेंगे। तो इस तरफ आपको मिलेगा भाई ब्रैकेट के अंदर और ब्रैकेट की बाहर की पावर मल्टीप्लाई, तो a into B into C खुद हो जाएगा z पावर c के बराबर। और क्योंकि z पावर c है x के बराबर, तो ये पूरा हो गया रिप्लेस होके कि x power A B C equal to x। अब क्योंकि दोनों का बेस सेम है तो पावर भी बराबर हो जाएगी, तभी तो दोनों इक्वल बनेंगे, वरना इक्वल कैसे होंगे। तो यहां पे यदि बेस को बेस से कैंसिल किया जाए तो कुल मिला के बचेगा पावर में कहानी कि ए बी सी को गुणा करने पे आ रहा है वन। क्या ऐसा कोई ऑप्शन है हमारे पास? जी सर बिल्कुल है। ऑप्शन ए देखिए, A dot B dot C. गणित में डॉट का मतलब यहाँ पे डेसिमल नहीं, यहाँ पे गणित में डॉट का एक मतलब और होता है मल्टीप्लिकेशन। तो बेसिकली पहला ऑप्शन आपसे कह रहा है कि A into B into C करने पे वन मिलेगा और वही हमें एक्चुअली मिल रहा है, तो यही हमारे लिए सबसे सही जवाब होगा। बाकी तीनों हमारे जितनी हमारे पास जानकारी थी उसके हिसाब से कहीं भी फिट नहीं बैठ रहे हैं, तो उन्हें हम अपना जवाब मार्क नहीं करेंगे। कंप्यूटर जी ने भी ऑप्शन ए को वेरीफाई किया है, तो मतलब हम मूव कर सकते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। अब अगला प्रश्न क्या बोल रहा है आपसे कि इफ हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, देखो ध्यान से पढ़ना, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर के बारे में चर्चा हो रही है, किसका? इन दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस का, इन दो पॉलिनोमियल्स का क्या है highest common factor? X plus A, then value of A will be. अब यदि आपको ए की वैल्यू पता लगानी है तो पहले आपको इन दोनों के फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे, फिर उन सारे फैक्टर्स में से हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे, तब आप ए की वैल्यू बता पाओगे। चलिए कोई बात नहीं, ये तो हम काफी बार कर चुके हैं। तो x square plus three x plus two को क्या करना है? फैक्टराइज करना है। कौन से अस्त्र शस्त्र का इस्तेमाल करोगे? सब मिडिल टर्म स्प्लिटिंग का नाम सुने हो? बिल्कुल सुने हैं प्रभु, तभी तो यहां पे उसी का नाम लिख रहे हैं एमटीएस। उसका यूज करते हुए दोनों को हम कर देंगे सिंप्लीफाई। चलिए यहां पे आपको मल्टीप्लाई करने पे टू मिलना चाहिए और जोड़ घटाने पे तीन। सबसे सिंपल है भाई, टू इंटू वन, मल्टीप्लाई करने पे टू, जोड़ घटाने पे तीन। पहले दोनों में से आपने लिया x कॉमन तो आपको मिलेगा x प्लस टू। स्क्वायर था, आपने एक कॉमन ले लिया, दूसरा रह जाएगा। टू एक्स में से आपने x ले लिया, केवल टू रह जाएगा। <clears throat> बाकी दोनों में क्योंकि कुछ भी कॉमन नहीं है तो केवल वन लिया जाएगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कॉमन लेने का मतलब है मल्टीप्लीकेशन में कॉमन, सब्ट्रैक्शन नहीं कर रहे हैं कि टू में से वन कॉमन लिया तो वन रह जाएगा, हाँ ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखना। तो एक फैक्टर आया x प्लस टू, दूसरा आया x प्लस वन। अब इन दोनों में से कोई भी हो सकता है x प्लस ए, तो ए की वैल्यू टू भी हो सकती है, वन भी हो सकती है। सर उसके अलावा क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि उसके अलावा अगर होती तो फिर कॉमन फैक्टर कैसे रह जाता? कॉमन फैक्टर का मतलब है दोनों के पास रहने वाला। इसके कुल मिला के दो फैक्टर हैं, दोनों में से कोई एक ही जवाब होगा। तो चलिए अभी के लिए तो हम इतना श्योर हो गए कम से कम कि तीन, अगर मैं इसका अलग रंग से हाईलाइट करूं तो तीन और छह आपका जवाब नहीं हो सकते, इतना मैं अभी से श्योर हूं। क्योंकि भाई देखो दो फैक्टर्स निकाल दिए, दोनों में से कोई एक ही होगा जवाब, तो या तो टू है या तो वन है। अब अगला वाला देख लेते भाई, वो और हमारी हेल्प कर देगा जवाब पता लगाने में। तो x square plus five x plus six, multiply करने पे सिक्स, ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे पांच, निहायती आसान ये वाला मिडिल टर्म स्प्लिटिंग।
दो और तीन जोड़ने पे पांच, मल्टीप्लाई करने पे छह, x into x plus two, यहां पे हो जाएगा plus three into x plus two. क्या आपको ये समझ में आया? इन दोनों में से आप लेंगे x प्लस टू कॉमन, अंदर बचेगा x प्लस थ्री। अब यूं तो यहां पे x प्लस थ्री इसका फैक्टर है, तो सर लेकिन आपने तो थ्री कैंसिल कर दिया प्रभु, इसीलिए किया क्योंकि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की चर्चा हो रही है। दोनों के पास होता x प्लस थ्री तो हमारा जवाब थ्री हो जाता, पर क्योंकि अभी यहां पे दोनों के पास x प्लस टू है तो वही हमारा कॉमन फैक्टर होगा, क्या? X प्लस टू। अब जब आप x प्लस टू को x प्लस ए से कंपेयर करेंगे तो x से x कैंसिल, a की वैल्यू आएगी टू। आपको ये समझ में आया कि वन और थ्री क्यों रिजेक्ट हो गए? बिल्कुल सर, क्योंकि वो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर नहीं है, मतलब दोनों के पास नहीं है, कॉमन नहीं है। अगर दोनों के पास होते, कॉमन होता तो वही हमारा जवाब होता। तो अभी के लिए जितना हमने यहां पे सॉल्व किया उसके हिसाब से जवाब होना चाहिए ऑप्शन बी, दैट इज टू। क्या करेंगे हम सर, हमारे आदरणीय कंप्यूटर जी से और पूछ लेते एक बार, वो अगर बोल देंगे कि हाँ जवाब ठीक है तो मतलब हम आगे बढ़ जाएंगे। बहुत चलिए, तो आंसर आ रहा है ऑप्शन बी टू, हमारा जवाब भी वही है, कंप्यूटर जी का भी वही है। अब हम करेंगे स्क्रीन को साफ सुंदर स्वच्छ क्लियर और मूव कर जाते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब यहां पे देखो, ये जो प्रश्न है काफी महत्वपूर्ण प्रश्न और काफी घुमाने वाला प्रश्न है। क्या कह रहा है आपसे कि भैया यदि alpha square plus three plus five alpha and beta square plus five beta minus three, beta square is equal to five beta minus three, the quadratic equation whose roots are alpha upon beta and beta upon alpha would be. तो ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसके रूट्स ये अल्फा अपॉन बीटा और बीटा अपॉन अल्फा होंगे उसके बारे में आपको बताना है। चलिए सबसे पहले तो आप जरा इसको देखिए, alpha square is equal to, alpha square माफ कीजिएगा, plus three is equal to five alpha, ठीक है। दूसरी इक्वेशन है beta square, beta square is equal to five beta minus three. यदि हम इन दोनों को x से रिप्लेस कर दे, करके देखते हैं क्या इक्वेशन बनती है, तो आपको मिलेगा x square plus three equal to five x, अर्थात x square minus five x plus three would be equal to zero. तो जो alpha square plus three equal to five alpha था वो बेसिकली किस रूप में आ गया, x square minus five x plus three equal to zero के रूप में। वैसे ही जब आप इसको सॉल्व करेंगे x मान के तो ये हो जाएगा x square equal to five x minus three, solve करने पे x square minus five x plus three equal to zero.
दोनों इक्वेशन हूबहू सेम, मतलब अल्फा और बीटा दोनों सेम ही इक्वेशन से जुड़े हुए थे, मतलब अल्फा और बीटा एक्चुअली इस इक्वेशन के रूट्स थे जिसकी वजह से उनको ये वैल्यूज मिल रही हैं। ठीक है, ये कनेक्शन समझ में आया आपको? जैसे ही आपने अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर को या फिर अल्फा और बीटा को एक्स से रिप्लेस किया तो आपको दोनों जगह से सेम ही इक्वेशन मिली, मतलब बेसिकली सेम ही रिजल्ट मिले। और ऐसा तभी हो सकता है जब अल्फा बीटा दोनों इस फाइनल इक्वेशन के, जो कि दोनों के लिए सेम है, उसके रूट्स हों, अदरवाइज तो सेम इक्वेशन मिलना इंपॉसिबल है। ठीक है, तो चलिए अब हमारा प्रोसेस क्या रहेगा कि इस इक्वेशन को यूज करते हुए हम बताएंगे अल्फा और बीटा की वैल्यू। क्या इक्वेशन थी भाई? इक्वेशन थी x square minus five x plus three would be equal to zero, क्योंकि यही रिजल्ट मिल रहा था दोनों से, अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर की जो जानकारी थी हमारे पास उनकी मदद से यही इक्वेशन मिल रही है। ठीक है, चलिए तो ऐसे नंबर जिन्हें मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए थ्री, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए फाइव, या तो आप फैक्टर्स निकाल ले। ठीक है, क्या ऐसा कोई नंबर आपके दिमाग में आ रहा है? To be honest straight away मेरे दिमाग में तो नहीं आ रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा उसकी वैल्यू तो निकाल सकता हूं ना, वो तो मेरे हाथ में है। तो what is alpha plus beta? Sir alpha plus beta होता है माइनस बी बाय ए, तो यहां पे minus of minus five upon one हो जाएगा। तो अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर? फाइव के बराबर। What is alpha into beta? तो अल्फा इंटू बीटा होता है सी बाय ए, जो कि यहां पे हो जाएगा थ्री बाय वन, मतलब थ्री। ठीक है, अब यदि आपको चाहिए <clears throat> यदि आपको चाहिए अल्फा अपॉन बीटा या फिर बीटा अपॉन अल्फा, वो कैसे लाएंगे आप? तो सर अल्फा अपॉन बीटा, ठीक है, और बीटा अपॉन अल्फा, ये दो रूट हैं, ठीक है, एक नई इक्वेशन के। या तो इनकी वैल्यू मिल जाए, जो कि फिलहाल तो मिलना मिलना मुश्किल है, क्योंकि इतनी आसानी से तो दो नंबर्स को ऐड करने पे फाइव, मल्टीप्लाई करने पे थ्री नहीं मिलेगा, पक्का यहाँ पे कुछ ना कुछ फ्रैक्शंस होंगे। लेकिन <clears throat> एक तरीका यह है कि आपको पता है कि क्योंकि ये दो रूट्स हैं तो ये दोनों रूट्स की मदद से आप सम एंड प्रोडक्ट निकाल सकते हैं। ठीक है, सम और प्रोडक्ट निकाला जा सकता है, है कि नहीं? और इन्हीं का यूज करके जो सम और प्रोडक्ट आएगा उन्हीं का यूज करके हम इक्वेशन भी बना सकते हैं। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं कि भैया यहां से मिल जाएगा सम, यहीं से मिल जाएगा प्रोडक्ट, और जब सम और प्रोडक्ट मिल जाएगा तो फिर इक्वेशन बनाना हमारे लिए बाएं हाथ का खेल है। कक्षा दसवीं के चैप्टर नंबर टू पॉलिनोमियल्स में हम ये पहले सीख चुके हैं। सम क्या हो जाएगा सर? इनका एडिशन, तो सम जिसको हम माइनस बी बाय ए कहते हैं, उसमें रूट्स को ऐड किया जाता है। तो सम करने पे आपको मिलेगा alpha upon beta plus beta upon alpha. Solve करने पे ये मिलेगा alpha square plus beta square upon alpha beta. और अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर निकालना हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं, यदि हमें अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू पता हो तो। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है फाइव, तो alpha square plus beta square कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा का पहले हम करेंगे होल स्क्वायर, तो इधर हो जाएगा 25। अब यहां से अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर निकालना आसान है। कैसे सर? ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b is equal to twenty five. Alpha beta की वैल्यू आपको पहले से पता है, तो alpha square plus beta square plus two into three करने पे आ रहा है 25, जोड़ घटा के alpha square plus beta square हो जाएगा 25 माइनस छह मतलब 19। छह कहां से आया भाई? टू इंटू थ्री हो जाएगा सिक्स, साइड चेंज करेगा तो माइनस सिक्स, तो alpha square plus beta square हो जाएगा 19। अल्फा बीटा की वैल्यू हो जाएगी कितनी सर? अल्फा बीटा की वैल्यू हो जाएगी थ्री, क्योंकि वो दी है। तो जो नई इक्वेशन है उसका सम हो जाएगा माइनस उन्नीस बटे तीन, ठीक है, सॉरी उन्नीस बटे तीन, ये हो जाएगा नई इक्वेशन का सम, माइनस नहीं पॉजिटिव, बिकॉज वहां पे पॉजिटिव आ रहा है। अब ये जो नई इक्वेशन का सम मिला है इसका आपके लिए क्या उपयोग है सर? नई इक्वेशन का सम मिल गया, नई इक्वेशन का प्रोडक्ट भी मिल जाएगा। कितना होगा प्रोडक्ट सर? प्रोडक्ट होगा दोनों का मल्टीप्लिकेशन। तो जब alpha into beta, alpha upon beta और बीटा अपॉन अल्फा को मल्टीप्लाई करेंगे तो कैंसिल होकर जवाब वन ही आएगा। तो हमें बेसिकली एक ऐसी इक्वेशन बनानी है जिसके सम ऑफ रूट्स हो जाएंगे, जिसके सम ऑफ रूट्स हैं उन्नीस बटे तीन और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है वन, ठीक है। चलिए सम ऑफ रूट्स निकालने का एक और तरीका है माइनस बी अपॉन ए। तो माइनस बी अपॉन ए करने पे यहां मिलेगा उन्नीस बटे तीन और सी अपॉन ए करने पे मिल रहा है वन, ठीक है। क्या हम यहां से ए बी सी की वैल्यू निकाल सकते हैं सर? अगर हम निकालेंगे तो बी की वैल्यू आएगी माइनस नाइनटीन, इधर से आएगी ए की वैल्यू थ्री, इधर से आएगी ए की वैल्यू वन। सेम इक्वेशन में दो अलग अलग वैल्यूज नहीं आ सकती, तो हमें थोड़ा सा यहां पे क्या करना पड़ेगा, इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा कि भाई दोनों को यहां पे थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। उस केस में यहां हो जाएगा b minus nineteen upon a that is three, इधर पे c की वैल्यू थ्री और a की वैल्यू थ्री। अब इस केस में क्या हो जाएगा, c और a और b इनकी वैल्यू सेम ही आएगी दोनों पक्षों से। यहां पे भी देख लो a की वैल्यू थ्री, बी की वैल्यू माइनस नाइनटीन और सी की वैल्यू थ्री। अब जब आपके पास ए बी सी आ गया फिर तो आप कहीं से भी इक्वेशन बना सकते हैं। और यदि मैं ऑप्शंस को ध्यान से जांचूं परखूं तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा ए बी सी की वैल्यू से मैच कर रहा है। अब पूरा प्रोसेस समझना, पहले आपने क्या किया, पहले आपने alpha square plus three equal to five alpha और beta square equal to five beta minus three, इनको किया कंपेयर। जैसे आपने इनको कंपेयर किया आपको यहाँ पे ए मिला कि दोनों इक्वेशन या दोनों जो ये हमारे रिलेशन थे वो दोनों सेम इक्वेशन की ओर इशारा कर रहे थे, और इन्हीं क्योंकि सेम इक्वेशन है इसका मतलब यही इसके रूट्स है, तो अल्फा और बीटा बेसिकली इसी के रूट्स थे। वहां से आपने अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू निकाली, क्योंकि इंडिविजुअली अल्फा और बीटा की वैल्यू निकालना यहां थोड़ा सा मुश्किल होता। उसके बाद आपने उसको यूज किया सम और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकालने के लिए, क्योंकि जो आपके नए रूट से मैच कर रहे थे ये वाले। अब जो आपके नए रूट्स थे वो थे अल्फा प्लस बीटा और beta plus beta upon alpha, तो उनको यूज करते हुए उनका सम निकाला, उनका प्रोडक्ट निकाला और फिर हमारा फाइनल आंसर आया। उनका सम कैसे निकाला, दोनों को ऐड कर दिया, एलसीएम ले लिया। उनका प्रोडक्ट कैसे निकाला, मल्टीप्लाई कर दिया, वन आ गया। ठीक है, सम निकालते समय आपने alpha plus square plus beta square की जरूरत पड़ी, वो आपने यहां से यूज करके आपने आंसर बता दिया। मल्टीप्लीकेशन अल्फा इंटू बीटा चाहिए था, उसकी वैल्यू पहले से थी। सम मिला, प्रोडक्ट मिला, एबीसी की वैल्यू मिली, इक्वेशन मिली आपके जवाब के रूप में। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर, आसान, काफी आसान सर। ऑप्शन ए हमारा जवाब होगा। एक बार कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं, उनका जवाब भी है ऑप्शन ए। मतलब यहां पे हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर, ऑप्शन ए आ गया है। अगला प्रश्न है हमारा, यदि x की पावर है five power one by three plus two, यदि x बराबर है five power one by three plus two के, तो आपको बतानी है वैल्यू इस गिवन एक्सप्रेशन की। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे सर? इसको सॉल्व करने के लिए हमें बेसिकली जैसा हमने कुछ देर पहले एक सवाल में किया था, बस वही ट्रिक इस्तेमाल करनी है कि किसी तरीके से x क्यूब आ जाए। अब अगर हम यहां पे x क्यूब करते हैं तो सर पिछले वाले के कंपैरिजन में ये तो फिर भी आसान है, लेकिन देखो सवाल आसान है, इसका ये मतलब नहीं कि हम देखते ही इस पे डायरेक्टली कूद जाएंगे। क्या करेंगे हम इसको थोड़ा सा सिंपल, थोड़ा सा मॉडिफाई करके सबसे आसान टर्म्स में लाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे यदि मैं इसको लिख दूं x minus two equal to five की पावर वन बाई थ्री, देखो ये कितना आसान हो जाएगा, क्योंकि five power one by three plus two जो है, जब आप उसका क्यूब करते, ठीक है, फिर आपको उसका स्क्वायर भी करना पड़ता, फिर x भी निकालना पड़ता। यहां पे जब आप क्यूब करेंगे तो आसानी से क्यूब हो जाएगा। फाइव पावर वन बाई थ्री का क्यूब काफी आसानी से हो जाएगा और x माइनस टू का क्यूब तो हो ही जाएगा। और जब इतनी आसानी से चीजें हो रही हैं तो मतलब समझ जाओ कि हो सकता है यहाँ पे ऐसा हमारा वैल्यू ज्यादा है कि हमें जल्दी से अपना आंसर मिल जाए। ठीक है, चलिए, जैसे ही आपने यहाँ पे होल क्यूब किया तो इधर पे भी क्यूब, इस तरफ भी cube. What is x minus two का whole cube? Sir x minus two का होल क्यूब हो जाएगा x cube minus two cube, that is a cube minus b cube minus three a b.
into a minus b और इस तरफ़ हो जाएगा, देखो, बाहर की पावर अंदर की पावर मल्टीप्लाई होके कैंसिल हो जाएगी, one by three into three करोगे, थ्री से थ्री कैंसिल, केवल कितना बचेगा, वन बचेगा। चलिए एक्स क्यूब तो एज इट इज रख दिया, टू क्यूब हो जाएगा एट, यहाँ पे आपको मिलेगा माइनस थ्री टू जा six x into x minus two is equal to five. Minus eight side change करेगा तो प्लस एट हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ x cube minus six into x करोगे तो minus six x square minus six x into minus two करोगे तो आपको मिलेगा प्लस ट्वेल्व एक्स। ध्यान रखना छह दूनी बारह, x as it is minus minus plus, ये जो माइनस एट है साइड चेंज करेगा तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव प्लस एट, कितना है आठ और पांच, सर आठ और पांच होता है तेरह। आपको कितना चाहिए सर, हमको एक्स क्यूब चाहिए, मिल गया, माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर चाहिए, मिल गया, प्लस ट्वेल्व एक्स चाहिए, मिल गया, साथ में माइनस टेन चाहिए, ठीक है। तो अब उसकी ओर हम अग्रसर हो जाएंगे, तो x cube minus six x square plus twelve x, आठ और पांच होता है तेरह, ठीक है। यदि मैं पूरा का पूरा तेरह लेके आऊंगा तो माइनस थर्टीन हो जाएगा, लेकिन आपको माइनस टेन चाहिए, तो मैं क्या कर रहा हूं, देखो ध्यान से, इस आठ पांच तेरह को लिख रहा हूं दस प्लस तीन। अब मैं केवल दस तो ला सकता हूं ना, है ना, तो मेरा जहां पे जो रिक्वायरमेंट थी वो भी मैच हो जाएगी और मेरे को मेरा जवाब भी मिल जाएगा कि x cube minus six x square plus twelve x minus ten would be equal to three. X cube minus six x square plus twelve x minus ten would be equal to three. ये हमारा जवाब होना चाहिए जो कि है ऑप्शन डी। तो यहां पे आएगा थ्री ऑप्शन डी। ये आपका प्रश्न हो गया सॉल्व। तो जब अगर आप पहला वाला जो ट्रिक था हमारा जहां पे हमने टू को उस तरफ भेजा, यदि उसको मिस आउट कर जाएंगे तो शायद इस सवाल को सॉल्व करने में आपको काफी समय लग जाए। पर यदि आप ये ट्रिक पकड़ लेंगे, ट्रिक पकड़ लेंगे भैया माइनस टू करना है और फिर क्यूब करना है, तब तो आपको आसानी से आपका उत्तर मिल जाएगा डी दैट इज थ्री। क्या आपको समझ में आया? तो भैया NTSE में केवल हार्ड वर्क नहीं चाहिए कि जो इंसान तीनों का क्यूब कर दे फिर स्क्वायर कर दे फिर एक्स इंटू ट्वेल्व कर दे उसी का जवाब आएगा ना। वहां पे जंग है कौन कितना स्मार्ट है। तो जो ये स्मार्ट होगा विद्यार्थी की प्लस टू को वहां भेज दे और फिर सॉल्व कर ले, उसको अपने आप आपका आसानी से उत्तर मिल जाएगा। और ये स्मार्टनेस ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रैक्टिस करने से या फिर जो विद्वान है बचपन से उन्हीं को आएगी। देखो आपने ये क्वेश्चन देखा, प्रैक्टिस करी, आपको समझ में आया, अब अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो आप अप्रोच उसी तरीके से करोगे। तो ये स्किल है जो कोई भी लर्न कर सकता है, आप, मैं, हर कोई, ठीक है। चलिए एक बार आंसर वेरीफाई कर लेते हैं। जवाब में आंसर डी थ्री सही है। हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर और अब मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब अगला प्रश्न क्या बोल रहा है आपसे, देखो टू की पावर एम माइनस टू की power m minus one minus four is equal to zero. आपको किसकी वैल्यू बतानी है, एम पावर एम की।
कहानी कैसी होगी? सर कहानी कुछ ऐसी होगी कि पहले यहाँ से निकालेंगे m की वैल्यू, फिर उसको यहाँ पुट करके अपना आंसर बता देंगे। चलिए अब अगर आप देखें तो भाई टू की power m minus two power m minus one minus four would be equal to zero. जैसा कि आपने पिछले सवाल में देखा, यहाँ से भी आपको वैसा ही कुछ रेफरेंस मिलेगा कि सर ये टू की पावर m माइनस टू की power m minus one is equal to four लिख देते, क्योंकि माइनस फोर यहाँ अकेले कुछ करेगा भी नहीं। अब देखो सारे पावर वाले एक तरफ हो गए और एक फोर उधर हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप काफी इंपॉर्टेंट है। मैं ये जो m है इसको लिख रहा हूं मैं m माइनस वन और प्लस वन, क्या इससे कुछ जवाब में फर्क पड़ेगा या मेरी इक्वेशन का बैलेंस बिगड़ेगा? नहीं सर, आपने केवल m में एक बार माइनस वन कर दिया, एक बार प्लस वन कर दिया, यहाँ पे two power m minus one ही चल रहा है। चलिए अब ये जो m माइनस वन है इसको मैं लिख रहा हूं अलग से एक ब्रैकेट में और प्लस वन को लिख रहा हूं अलग से एक ब्रैकेट में, ठीक है। इससे मुझे क्या फायदा होगा सर? इससे शायद आपको सॉल्व करने में कुछ आसानी हो, क्योंकि फिलहाल तो शायद मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है, मतलब एज अ स्टूडेंट बोल रहा हूं मैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे ध्यान देना, two power m minus one plus one है, when base is same power are added, तो ये जो प्लस साइन है ये किसका है? बेसिकली एडिशन का है। तो मतलब यहाँ पे हो सकता है ऐसी दो पावर थी जिनका बेस सेम था और उनकी पावर को ऐड किया गया, और यदि ऐसा है तो रिजल्ट क्या मिलेगा आपको? सर रिजल्ट हमें मिलना चाहिए कि two power m minus one into two minus two power m minus one is equal to four. चलिए अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेप आ गया। क्या इन दोनों पार्ट में से, सर कौन से दोनों पार्ट? प्रभु ये दोनों पार्ट, एक ये वाला और एक माइनस के उस तरफ वाला, इन दोनों पार्ट में से यदि मैं two power m minus one common लेता हूं तो मुझे क्या मिलेगा? सर यदि आप two power m minus one common ले लेंगे तो यहाँ से two power m minus one गया, केवल टू बचेगा, तो ब्रैकेट में लिखा आपने केवल टू, केवल नहीं लिखेंगे ऑब्वियस सी बात है। वहाँ पे माइनस था और two power m minus one पूरा का पूरा कॉमन ले लिया, तो उसकी जगह पे क्या आ जाएगा सर? कुछ नहीं बचा तो वन आ जाएगा। और ये आपका सवाल सॉल्व करने में काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टू माइनस वन करने पे केवल वन बचेगा। One into something is the number itself, मतलब वन से अगर कुछ मल्टीप्लाई हो रहा है तो केवल वही नंबर बचेगा जिसको मल्टीप्लाई किया था। अब ये देखो कितना आसान हो गया, two power m minus one किसके बराबर हो गया सर? फोर, जो कि स्वयं है टू का स्क्वायर। अब जब बेस सेम है, दोनों जगह टू है, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाती है सर? पावर ऐड हो जाती है, तो m माइनस वन हो जाएगा टू के बराबर, तो m की वैल्यू हो जाएगी थ्री के बराबर, क्योंकि माइनस वन वहाँ जाएगा तो हो जाएगा प्लस, ठीक है, तो टू प्लस वन हो जाएगा थ्री। M की वैल्यू थ्री मतलब यहाँ पे थ्री और उसका भी पावर है मतलब फिर से थ्री है ना, क्योंकि आपसे m की वैल्यू नहीं, आपसे m पावर m पूछी गई थी। अगर आप जल्दी में होंगे और किसी ने अगर ऑप्शन में रख दिया थ्री तो आप पक्का वही मार्क क्या करके आगे बढ़ जाएंगे। ऐसी गलती ना करें, पूरा सवाल पढ़े। थ्री पावर थ्री होता है ट्वेंटी सेवन, तो यहां पे आपका जवाब हो जाएगा twenty seven, that is option B. क्या आपको यह समझ में आया? जी सर। सवाल को पूरा पढ़ना है, आधे में नहीं कूदना है, क्योंकि यदि आप ऐसा करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपका जवाब गलत हो जाएगा। चलिए स्क्रीन क्लियर, एक बार कंप्यूटर जी से और पूछ लेते हैं, उनका जवाब भी है ऑप्शन बी ट्वेंटी सेवन, मतलब यहां पे अब हम बढ़ सकते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखो अब क्या बोल रहा है, zeros of which quadratic equation are four and three. आपको वो इक्वेशन बतानी है जिसके जीरोस हैं कौन कौन, जिसके जीरोस हैं सर फोर एंड थ्री। चलिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको सर, एक है अल्फा दैट इज फोर, दूसरा है बीटा दैट इज थ्री, और जितना गणित हमने पढ़ा है तो जीरोस और इनका उन किसके वेरिएबल का कुछ कनेक्शन होता है, वेरिएबल के कोएफिशिएंट का कनेक्शन होता है कि सम करने पे minus B by A, product करने पे सी बाय ए। चलिए तो प्रोडक्ट हो जाएगा सी बाय ए, सम मतलब हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा है माइनस बी की बाय ए के बराबर, अल्फा की वैल्यू है चार, बीटा की वैल्यू है तीन, तो ये हो जाएगा माइनस बी बाय ए, चार और तीन सात बटे एक हो जाएगा माइनस बी बाय ए। तो क्या सर यहां से बी और ए की वैल्यू हम ले सकते हैं? अभी नहीं, पहले हम प्रोडक्ट से वेरीफाई करेंगे कि क्या ए की वैल्यू दोनों जगह पे सेम आ रही है। यदि सेम आ रही है तो वैल्यूज पिक कर ली जाएंगी, पर अगर अलग अलग आई तो फिर सिंप्लीफाई करके सेम करके उसके बाद ही वैल्यूज को फाइनलाइज किया जाएगा। प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन, तो अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा C by alpha into beta मतलब फोर इंटू थ्री करने पे आपको मिलेगा सी अपॉन ए, चार और तीन है बारह, ये हो गया सी अपॉन ए बारह की वैल्यू। तो अगर आप ध्यान से देखें दोनों तरफ आप कंपेयर करें तो ए की वैल्यू है वन, बी की वैल्यू ऑब्वियसली हो जाएगी माइनस सेवन जो कि सिर्फ सेवन दिख रही थी, सी की वैल्यू है ट्वेल्व। तो इन ए बी सी की वैल्यू की मदद से अब अगर इक्वेशन आइडेंटिफाई करें तो ए की वैल्यू वन सबके पास है एक्स स्क्वायर, माइनस सेवन है तो जो माइनस सेवन वाले हैं वो दोनों हो गए जो कि है बी और डी, फिर है ट्वेल्व पॉजिटिव है तो ऑप्शन डी हो जाएगा रिजेक्ट, और बी जो कि तीनों वैल्यू सेटिस्फाई कर रहा है x square minus seven x plus twelve, वो आपका जवाब हो सकता है। क्या आपको ऑप्शन बी यहां पे सही लग रहा है? जी सर। अब हम क्या करेंगे सर, एक बार कंप्यूटर जी से हाँ पूछ लेते हैं, वो हाँ बोल देंगे तो आगे बढ़ेंगे, नहीं तो दोबारा सॉल्व।
चलिए ऑप्शन बी कंप्यूटर जी ने भी हाँ बोल दिया, मतलब हमारा जवाब ठीक है। स्क्रीन कर देंगे हम क्लियर और मूव करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब अगला प्रश्न क्या बोल रहा है आपसे कि x plus x by three plus seven is equals to fifteen minus x by five है। आपको क्या निकालना है, फाइंड द सॉल्यूशन, अर्थात x की वैल्यू ज्ञात करनी है और कुछ नहीं करना है। तो कृपया ऐसे सवाल को देख के डरे ना कि सर इसमें पूछा क्या जा रहा है, वही पूछा है। फाइंड द सॉल्यूशन मतलब x की वह वैल्यू जिसपे इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। सिंपल, खाली पूछने का तरीका चेंज कर दिया गया है, तो कृपया उससे ना डरें। चलिए x बाय थ्री है प्लस है सेवन, इस तरफ है fifteen minus x by five, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, जितने वेरिएबल्स हैं उन्हें एक तरफ ले आते हैं, जो नंबर्स हैं उन्हें एक तरफ भेज देते हैं। तो x बाय थ्री प्लस हो जाएगा x बाय फाइव, है कि नहीं, यही होगा, माइनस था साइड चेंज करेगा तो प्लस, और पंद्रह में से सात हो जाएगा माइनस, वैसे पॉजिटिव था साइड चेंज करेगा तो नेगेटिव। अब आप क्या करेंगे सर, इस तरफ तो एलसीएम लेने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, तो five x plus three x, जब कुछ भी कॉमन ना हो तो क्या करोगे सर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो five x plus three x upon five three जा फिफ्टीन, पंद्रह में से सात गया तो आठ बचेगा, पांच और तीन हो जाएगा आठ अपॉन पंद्रह is equal to eight. X की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, पंद्रह जो डिवीजन में है वो साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लीकेशन, तो eight x would be equal to eight into fifteen. इनको आप चाहें तो ना मल्टीप्लाई करें क्योंकि अगले ही स्टेप में, मतलब अगले ही लेवल पे ये दोनों हो जाएंगे कैंसिल। कौन दोनों, एट और एट। तो आपके पास जवाब में क्या बचेगा, केवल सर जवाब में केवल बचेगा x की वैल्यू पंद्रह, that is x equal to fifteen. यही हमारा सॉल्यूशन है, मतलब यही है x की वैल्यू जिसपे आपकी इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है, ऑप्शन बी। आसान सा प्रश्न, यस सर, खाली इक्वेशन को सॉल्व करके आंसर निकालना था, काफी इजी था, बस वही है सिली मिस्टेक ना करना, क्योंकि कई बार जब सवाल आसान हो जाता है तो हमारा कॉन्फिडेंस सातवें लेवल पे पहुंच जाता है कि अब तो हम इसको फटाफट सॉल्व करके दो सेकंड में आगे बढ़ जाएंगे। तो कृपया जल्दबाजी में गलती ना करें, प्लस को माइनस, माइनस को प्लस लिख के आपका जवाब गलत आ जाएगा, शायद ऑप्शन में भी मिल जाए और आप मार्क करके आगे भी बढ़ जाएं, ठीक है। फिलहाल हम आगे बढ़ने से पहले कंप्यूटर जी की परमिशन ले लेते हैं, उनका जवाब है B, that is x equal to fifteen. यहां करेंगे हम स्क्रीन को क्लियर और मूव करते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो क्या बोल रहा है हमसे कि यदि एक ऐसा एक्सप्रेशन है that is twenty seven x cube plus sixty four y cube, ऐसा कुछ एक्सप्रेशन है आपके पास, उसका एक फैक्टर है three x plus two y, तो उसका दूसरा फैक्टर क्या होगा वो आपको यहां पे बताना है।
चलिए थोड़ा इसको एनालाइज करते हैं। 27x cube plus 64y cube, ये जो दो नंबर्स हैं जिन पे मैं आपका खास विशेष ध्यान आकर्षित करना चाह रहा हूं वो है 27 और 64। क्या ये दोनों नंबर्स, क्या ये दोनों नंबर्स आपने पहले कहीं सुने हैं? यस सर, ये दोनों नंबर क्यूब है। 27 क्यूब है 3 का और 64 क्यूब है 4 का। तो बेसिकली आपका सवाल अब क्या चेंज हो गया, आपका सवाल चेंज हो गया 3x का होल क्यूब प्लस 4y का होल क्यूब। और ये चीज ऐसी नहीं कि जो आप पहली बार पढ़ रहे हैं भाई, 3x प्लस 4y का 3x cube plus 4y cube, basically इसको आप कंपेयर करें तो ये हो जाएगा a cube plus b cube के बराबर, जो कि होता है a प्लस बी और ब्रैकेट के अंदर a square minus a b. ध्यान रखना ये चीज, वरना इंसान अक्सर गलती कर देता है, क्योंकि सर पॉजिटिव होता है तो इंसान को क्या लगता है सारी चीजें पॉजिटिव होंगी, लेकिन यहाँ पे एक नेगेटिव आता है और नेगेटिव वाले में ये पॉजिटिव आता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि जब आप a प्लस बी का होल क्यूब पढ़ते हैं सब कुछ पॉजिटिव होता है, तो यहाँ पे भी इंसान वही चीजें मान लेता है और एक छोटी सी गलती आपका जवाब पूरा गलत कर सकती है। चलिए यदि इसको हम कंपेयर करें तो a की वैल्यू है 3 और b की वैल्यू है 3x है और b की वैल्यू है 4x, और इन्हीं वैल्यूज को यूज करके हम इसको अब फैक्टराइज करेंगे। तो a cube plus b cube क्या हो जाएगा सर, a प्लस बी मतलब 3x प्लस 4y, और ध्यान से देखो ऊपर सवाल में लिखा है एक फैक्टर है 3x प्लस 4y, वही हमने लिखा है 3x प्लस 4y, ठीक है। तो एक फैक्टर आ गया, अब जो दूसरा वाला पार्ट होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखो कैसे स्टेप बाय स्टेप ऑटोमेटिकली आपका आंसर चेक हो रहा है कि आप सही दिशा में जा रहे हैं कि नहीं। दूसरा क्या है, ए स्क्वायर, ए की वैल्यू है 3x, उसका स्क्वायर करेंगे तो 9x स्क्वायर हो जाएगा। A square plus sorry minus A B, minus A B मतलब minus three x into four y, ठीक है, ए माइनस बी, उसका प्लस हो जाएगा यहाँ पे बी स्क्वायर मतलब सोलह वाई स्क्वायर। अगर आप इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करें तो आपका फाइनल उत्तर होगा three x plus four y, जो कि मैं यहां लिख रहा हूं nine x square as it is, four three जा ट्वेल्व तो minus twelve x y plus सोलह वाई स्क्वायर आपका फाइनल जवाब, ठीक है। इसमें से एक फैक्टर तो दिया है three x plus four y, आपने भी लिखा है three x plus four y. दूसरा factor nine x square minus twelve x y plus sixteen y square आपका जवाब होना चाहिए। ऐसा आपको कहां दिख रहा है सर? ऑप्शन डी देखिए ध्यान से, तो nine x square minus twelve x y plus सोलह वाई स्क्वायर हमारा जवाब हो सकता है। ऑप्शन डी हमने यहां पे मार्क कर दिया है, कंपेयर किया, मैच किया, उसके बाद ही सवाल को उत्तर दिया है, तो यही बेहतर जवाब लग रहा है। क्या करेंगे, एक बार कंप्यूटर जी से और पूछ लेते हैं, भाई उनका जवाब भी है ऑप्शन डी, ग्रीन सिग्नल मिल चुका है, स्क्रीन कर देंगे हम क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की। अब अगला प्रश्न है हमारा यहाँ पे कि इफ पी ऑफ एक्स एक एक्सप्रेशन है, यहाँ पॉलिनोमियल है हमें, जो कि क्या बोल रहा है, पी ऑफ एक्स है Two x cube minus three x square plus five x minus four is divided by x minus two. X minus two से इसको डिवाइड किया जा रहा है। आपको बताना है रिमाइंडर क्या होगा, कैसे सॉल्व करेंगे इसको। सर एक तरीका है कि भैया एक्चुअली लॉन्ग डिवीजन करके देखिए और फिर आप जब डिवाइड करेंगे तो लास्ट में आपको आंसर मिलेगा और आंसर मिलेगा तो आप बोल सकते हैं कि ये आपका रिमाइंडर होगा। दूसरा तरीका जो कि काफी आसान हो जाता है, जहां पे हम यूज करते हैं कक्षा नवीं में पढ़ा गया इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसका नाम है रिमाइंडर थ्योरम। क्या कहता है ये कॉन्सेप्ट? तो ये कॉन्सेप्ट कहता है कि यदि आपको पता लगाना है कि डिवाइड करने पे रिमाइंडर कितना आएगा तो एक्चुअल डिवीजन मत कीजिए। क्यों करना एक्चुअल डिवीजन? तो फिर क्या करेंगे सर? सर यहां से निकालेंगे x की वैल्यू, उसे रखेंगे पॉलिनोमियल के अंदर और फिर जब x की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने पे जो न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी, जो लास्ट में आंसर आएगा, वही आपका रिमाइंडर होगा। आसान, सिंपल, सरल, इजी टू डू। चलिए, तो आपका p of x है यहां पे two x cube minus three x square plus five x minus four. X minus two पे चेक करना है तो आप रखेंगे x minus two equal to zero. X की वैल्यू मिलेगी आपको टू के बराबर और इसी पे आप चेक करेंगे। तो वहां पे जो x minus two जिससे डिवाइड करना है उसका क्या उपयोग है, वो आपको x की वह वैल्यू बताता है जिसपे चेक करेंगे। तो भाई x की वैल्यू मालूम चल गई, पॉलिनोमियल मालूम चल गया, अब आप सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हैं। P of टू कितना हो जाएगा? P of टू का मतलब है x की वैल्यू टू रखते ही पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या होगी और यही बताएगा आपका रिमाइंडर क्या होगा। तो टू इंटू टू का क्यूब माइनस थ्री इंटू टू का स्क्वायर प्लस फाइव इंटू टू और एक माइनस फोर। ये आपने क्या किया बेसिकली? तो बेसिकली आपने यहां पे x की वैल्यू जहां जहां पे x था वहां पे टू रख के इसको सॉल्व करने का प्रयास किया। What is two cube? Eight, eight into two हो जाएगा सिक्सटीन, यहां पे two square four into three हो जाएगा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस फाइव टू जा हो जाएगा टेन और ये माइनस फोर। क्या आएगा आपका यहां पे जवाब? तो P of टू रखने पे, मतलब x की वैल्यू टू रखने पे कुछ चीजें कैंसिल हो रही हैं, जैसे ये सोलह, बारह और चार कैंसिल, क्योंकि बारह और चार जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा जो कि नेगेटिव है, तो वो पॉजिटिव सोलह को कैंसिल करके जवाब बताएगा केवल टेन के बराबर। कितना आएगा जवाब? टेन के बराबर। तो ऑप्शन सी टेन आपका सही जवाब होना चाहिए। ये रहा ऑप्शन सी टेन। इसको हम अपने जवाब के रूप में मार्क करके आगे बढ़ सकते हैं क्या? यस सर, लेकिन पहले क्या करेंगे? बिल्कुल कंप्यूटर जी से परामर्श कर लेंगे, उनका जवाब भी है भाई सी टेन, ग्रीन रंग का टिक आ गया है, मतलब स्क्रीन क्लियर। और अगला प्रश्न, क्या बोल रहा है अब आपसे कि एचसीएफ और एलसीएम पे चर्चा करनी है। भाई HCF is six x square y square and LCM is thirty six x cube y cube. अगर एक टर्म दी है आपको, अगर एक टर्म दी है आपको, आपको सेकेंड टर्म निकालनी है। अब देखो यहाँ पे NTSE में किस तरीके सवाल पूछा जाता है। है आपके पास पॉलिनोमियल्स, तो मतलब सवाल बनता पॉलिनोमियल्स का है, पर जो कॉन्सेप्ट यहाँ पे हम यूज करेंगे वो कॉन्सेप्ट है चैप्टर वन का, दैट इज जो नंबर सिस्टम वाला चैप्टर है। तो बेसिकली यहाँ पे सवाल कहीं और का, कॉन्सेप्ट कहीं और का, और एप्लीकेशन भी दोनों का करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम बेसिकली यूज करेंगे कि प्रोडक्ट ऑफ टू टर्म्स, जो प्रोडक्ट होता है प्रोडक्ट ऑफ टू टर्म्स जिनका एचसीएफ और एलसीएम निकाला जा रहा है वो हमेशा होता है, प्रोडक्ट हमेशा होता है एलसीएम इंटू एचसीएफ के बराबर। यह आपने पढ़ा है कक्षा दसवीं के पहले चैप्टर में ही पढ़ा है कि भैया दो नंबर्स या दो टर्म जिनका एचसीएफ और एलसीएम निकाला जा रहा है उनका खुद का प्रोडक्ट उनके एलसीएम और एचसीएफ के प्रोडक्ट के बराबर होता है। इस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए यहाँ पे पूरा सवाल यूज होगा। जैसे यहाँ पे है twelve x cube y square, ये आपकी पहली टर्म हो गई, ठीक है। दूसरी टर्म को आपने मान लिया यहाँ पे डैश लिख के कि दूसरी टर्म अभी पता लगानी है। एलसीएम आपको पता है six x square y square, ठीक है। आपको एचसीएफ भी पता है कितना है, तो एचसीएफ है आपका, माफ कीजिएगा, आपका एलसीएम है thirty six x cube y cube और आपका एलसीएम के एचसीएफ कितना है into six x square y square. बस आपने यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को यूज करके अब आप जो एक और टर्म है, दूसरी टर्म जो कि हमारा पूरे सवाल का पार्ट है, टू टर्म में से एक टर्म है, वो हम निकाल लेंगे। तो डैश इक्वल टू, क्योंकि ये फिल इन द ब्लैंक है, thirty six x cube y cube into six x square y square यदि है तो आपको बताना है वो तीसरी टर्म कौन सी होगी, divide by twelve x cube y square, y square y cube y square. चलिए अब जो जिससे कैंसिल हो रहा है उसे कैंसिल कर दिया जाएगा। तो सर यहाँ पे यदि हम ध्यान से देखें वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर से कैंसिल, क्योंकि ये पूरा मल्टीप्लीकेशन है, एक्स क्यूब एक्स क्यूब से कैंसिल, ट्वेल्व वन जा और ये ट्वेल्व थ्री जा, तो क्या बचा यहाँ पे सर, आगे एक थ्री वाई क्यूब बचा और पीछे बचा सिक्स एक्स स्क्वायर, दोनों को साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, छह तिया अट्ठारह एक्स स्क्वायर वाई क्यूब हो जाएगा। क्या आपको ये समझ में आया? जी सर। क्या किया आपने, आपने अपनी कक्षा दसवीं का पहला चैप्टर का एक अच्छा कॉन्सेप्ट जिस जो कहता है कि दो चीजों को मल्टीप्लाई करने पे जो आंसर आता है उन्हीं दो चीजों के एलसीएम और एचसीएफ को मल्टीप्लाई करने पे भी सेम आंसर आता है। तो वही कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए यहाँ पे हमने जो दूसरा अननोन टर्म था जिसके बारे में पूछा गया था उसका जवाब प्राप्त किया, जो कि है अट्ठारह x cube square into y cube. तो भाई अट्ठारह x square into y cube मतलब ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा जवाब होगा। एक बार हम आदरणीय सम्माननीय कंप्यूटर जी से भी पूछ लेते हैं भाई उनका जवाब क्या रहा है। यदि उनका जवाब भी है ऑप्शन ए तो मतलब यहाँ पे हम बढ़ सकते हैं अगले प्रश्न की ओर इस सवाल को सॉल्व करने के साथ ही। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, अच्छा सवाल है कि भाई अल्फा बीटा गामा क्या है, तीन रूट्स हैं। क्या है अल्फा बीटा गामा? तीन रूट्स हैं। किसके? थ्री जीरोस हैं इस गिवन पॉलिनोमियल के। आपको बताना है value of alpha cube plus beta cube plus gamma cube. अब जैसे ही मुझे कभी भी पूछा जाता है कि what is the value of, जैसे यहाँ पे अगर मैं इसको सिंपल टर्म्स में लिखूं तो value of a cube plus b cube plus c cube. जब भी मुझसे ऐसा कोई सवाल पूछा जाता है जहाँ पे a cube plus b cube plus c cube निकालना हो, मैं हमेशा जो पहली चीज चेक करता हूँ कि क्या, क्या a plus b plus c करने पे जीरो आ रहा है। यदि हाँ तो इसका जवाब हो जाएगा थ्री ए बी सी के बराबर, तो हमारा काम हो जाएगा काफी आसान। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे आप, यहाँ पे बेसिकली आपने चेक करना है कि क्या alpha plus beta plus gamma को जोड़ने पे, alpha plus beta plus gamma को सॉल्व करने पे आपका आंसर जीरो आता है। यदि इसका कोई एविडेंस मिल जाता है तो हमारा काम काफी आसान हो जाएगा। चलिए अब भाई alpha plus beta plus gamma निकालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है जो कहता है कि भाई sum of the roots, sum of the roots is equal to what, sum of the roots is always equal to minus b by a, जहाँ पे ए होता है सबसे बड़े पावर वाले का कोएफिशिएंट जो कि यहाँ पे हो जाएगा वन, बी होता है सेकंड हाईएस्ट पावर का। तो यहाँ पे एक्स क्यूब के बाद सेकंड हाईएस्ट पावर आनी चाहिए थी एक्स स्क्वायर, लेकिन नहीं आई है, पर बी उसका ही कोएफिशिएंट होगा। तो यहाँ पे बेसिकली हो जाएगा plus zero into x square. ये जो आपका पॉलिनोमियल है जिसमें मैंने ये एक्स्ट्रा ऐड कर दिया, ये एक कंप्लीट पॉलिनोमियल है और यहीं से आप वैल्यूज को पिक करेंगे, ना कि ओरिजिनल वाले से, क्योंकि ओरिजिनल वाले में एक्स स्क्वायर मिसिंग था, क्यूब के बाद स्क्वायर आना चाहिए, भले ही वो एक्चुअल क्वेश्चन में ना हो, भले ही उसका कुछ यहाँ पे असर ना हो, भले ही उसके यहाँ पे कुछ वैल्यू ऐड ना कर रहा हो हमारे पॉलिनोमियल में, पर वो होगा। इसीलिए यहाँ पे क्योंकि नहीं है एक्स क्यूब इसलिए एक्स स्क्वायर अलग से लेके आया आप, और इसीलिए बी, बी का कोएफिशिएंट हो जाएगा जीरो अपॉन ए का है वन।
तो मतलब a plus B plus C या फिर alpha plus beta plus gamma करने पे आंसर जीरो आएगा। देखो यही बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी। अक्सर इंसान क्या गलती करता है कि दूसरे वाले को बी मान लेता है, और जैसे ही आप दूसरे वाले को बी मानेंगे आपका पूरा सवाल गलत हो जाएगा। सेकंड पोजीशन पे होना बी नहीं बनाता है आपको, इनफैक्ट आपके साथ जो वेरिएबल है उसकी पावर चेक की जाती है। तो यदि क्यूबिक है तो सबसे हाईएस्ट पावर वाला ए हो जाता है, एक्स स्क्वायर वाला बी हो जाता है, एक्स वाला सी और लास्ट वाला डी। तो alpha plus beta plus gamma हो गया शून्य, अर्थात we can be sure that alpha cube plus beta cube plus gamma cube करने पे पक्का हमें मिलेगा थ्री अल्फा बीटा गामा। जैसे हमने alpha plus beta plus gamma निकाला वैसे ही हम अल्फा बीटा गामा भी निकाल सकते हैं। What is alpha beta gamma? Sir सबको अलग अलग ऐड करना इज माइनस बी बाय, दो दो के पेयर में ऐड करना मतलब alpha beta beta gamma gamma alpha करना वुड बी सी बाय, ठीक है, और तीनों को साथ में मल्टीप्लाई करना is minus D by A, ठीक है। तो यहां पे आप अल्फा बीटा गामा की वैल्यू निकाल सकते हैं by putting the value in minus D by A, ठीक है। आपको अल्फा और बीटा और गामा की इंडिविजुअल वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है। चलिए minus B D by A मतलब minus of minus fourteen whole upon one, that is केवल फोर्टीन। तो जब आपके पास अल्फा बीटा गामा की वैल्यू आ गई, आप उसको यहां पे रख के अपने सवाल को समाप्त कर सकते हैं। तो alpha cube beta cube gamma cube would be three into fourteen that is forty two. यही आपका जवाब होगा। क्या होगा? Forty two, that is option C. चलिए अब एक बार दोबारा इसको देख लेते हैं हमने क्या किया। तो सबसे पहला काम हमने ये किया कि जब इसको चेक किया हमने तो यहाँ पे हाईएस्ट टू लोएस्ट पावर नहीं जा रहे थे, थ्री के बाद आना चाहिए था टू, लेकिन उन्होंने डायरेक्ट एक्स लिख दिया। तो इसलिए हमने क्या किया, पहले जानबूझ के एक्स स्क्वायर को लेके आए ताकि हम अपने सवाल को सॉल्व कर पाए, क्योंकि वहां से जो बी की वैल्यू आएगी और बी और ए और सी और डी की वैल्यू जो होती है, ए बी सी डी की वैल्यू होती है, वो केवल सीक्वेंस में नहीं मैटर करती, बल्कि कौन सी पावर किसकी है उस पर मैटर करता है। अगर पावर तीन है तो ए, पावर दो है तो बी, एक है तो सी, चार है तो डी, डिक्रीजिंग ऑर्डर में चलता है, ठीक है। तो यहां पे भी वही होगा। तो आपने निकाला कि भाई अल्फा बीटा गामा तीनों को ऐड करने पे आ रहा है शून्य, जिसकी वजह से आप alpha cube plus beta cube plus gamma cube निकालने के एक आसान तरीके पे पहुंच गए, जो कि होता है थ्री अल्फा बीटा। आपने अल्फा बीटा गामा की वैल्यू निकाली कैसे सर? डी बाई ए करके, क्योंकि ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, हम सबको पता है। वहां से निकाला आपने तो आपको अल्फा बीटा गामा की वैल्यू मिली फोर्टीन, जिसको आपने असल प्रश्न में रख के अपने alpha square plus beta alpha cube plus beta cube plus gamma cube का आंसर बता दिया। एक बार कंप्यूटर जी से और पूछ लेते हैं भाई, उनका जवाब भी है ऑप्शन सी, मतलब यहां पे यह सवाल हो जाता है समाप्त। अब हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर।
अब देखिए यहाँ पे सवाल क्या बोल रहा है, what is the remainder when the polynomial p x यहां पे आपको दिया हुआ है, इसको डिवाइड किया जा रहा है किससे, x माइनस वन और x माइनस टू से। चलिए, तो आपका p ऑफ x, आपका जो p ऑफ x है, ठीक है, उसको आप क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। किससे सर, हम डिवाइड कर रहे हैं x माइनस वन और x माइनस टू से। जब आप डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा कुछ क्वेश्चन, तो यहां पे हो जाएगा q ऑफ x और साथ में मिलेगा कुछ रिमाइंडर जिसको हम लिख रहे हैं ax प्लस बी। और आपसे यही पूछा गया है व्हाट इज द रिमाइंडर, अर्थात रिमाइंडर पूछा गया मतलब इसकी वैल्यू क्या है, इसमें a और b के कोएफिशिएंट क्या होंगे। ठीक है, हो सकता है x के अलग अलग पावर्स आ जाए, दो तीन चार जितनी भी होंगी वो सब हम वहां लिख देंगे। चलिए, आपका p ऑफ x है x की पावर 200 माइनस टू एक्स की पावर 199 प्लस x की पावर 50 माइनस टू एक्स की पावर 49, उसके बाद है plus x square plus x जहां पे आप लिखेंगे और साथ में होगा प्लस वन। चलिए, अब क्योंकि इसको आप x माइनस वन और x माइनस टू से डिवाइड कर रहे हैं तो देखते हैं डिवाइड करने पे रिमाइंडर कितना आएगा। और रिमाइंडर निकालने के लिए आपको असल रिमाइंडर निकालने की जरूरत नहीं, असल डिवीजन करने की जरूरत नहीं, आप क्या करेंगे, केवल लॉन्ग डिवीजन की जगह यूज करेंगे रिमाइंडर थ्योरम। तो जहां जहां पे x है वहां पे x की जगह क्या आ जाएगा, वहां पे सर x की जगह आ जाएगा वन, तो x की वैल्यू हो जाएगी वन। तो जहां जहां पे x था वहां पे आ जाएगा x की जगह पे वन, तो आपका p ऑफ x अब चेंज हो जाएगा कितना सर, p ऑफ वन आ जाएगा वन की पावर 200, ठीक है, उसके बाद माइनस टू इंटू वन की पावर 199, ठीक है, प्लस यहां पे हो जाएगा वन की पावर 50 माइनस टू इंटू वन की पावर 49 प्लस वन स्क्वायर प्लस वन प्लस वन। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। अब वन की पावर 200 कितना हो जाएगा सर, वन माइनस टू, यहां पे कितना हो जाएगा माइनस टू, प्लस यहां पे हो जाएगा वन माइनस टू बिकॉज वन की पावर 49 है, ठीक है, प्लस वन स्क्वायर यानी वन प्लस, क्योंकि वन का स्क्वायर कितना होगा वन ही होगा, प्लस वन प्लस वन, ठीक है। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहां पे ध्यान से देखना, एक और एक हो जाएगा ये दो से कैंसिल, माइनस टू और ये कैंसिल, कुल मिला के जवाब बचा एक। ये तो इस तरफ। अब जो x की वैल्यू आपने यहां रखी, अगर वो आप क्वेश्चन में रखते हैं आपके एक्चुअल वाले में, तब आपको क्या मिलेगा, क्योंकि ये भी तो p ऑफ x ही है ना भाई, दोनों जगह पे p ऑफ x है, चाहे वहां पे रखो चाहे यहां पे रखो, वेरीफाई तो दोनों जगह होना चाहिए, ठीक है। तो अभी जो आपने वैल्यू निकाली वो कहां से निकाली थी, वो यहां से निकाली थी, इस एक्चुअल पॉलिनोमियल से।
अब आप कहां से निकालेंगे, यहां से, कि अगर ये भी क्योंकि p of x के बराबर है तो x की वैल्यू वन रखने पे ये भी तो रिप्लाई करेगा ना, तो ये कैसा हो जाएगा, तो सर p of one यहां पे हो जाएगा one minus one into one minus two, ठीक है, इंटू क्यू ऑफ एक्स और प्लस हो जाएगा यहाँ पे a into one plus b. तो भाई वन माइनस वन तो जीरो हो जाएगा, तो वो पूरा आगे का पार्ट क्या हो जाएगा सर, p of one हो जाएगा यहाँ पे शून्य, वन माइनस वन हो गया शून्य, वन माइनस टू हो गया minus one into Q of x plus a into one मतलब ए प्लस बी। अब देखो आगे का पार्ट जीरो से बाकी दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो ये पूरा का पूरा जीरो, तो पी ऑफ वन आ जाएगा यहां से ए प्लस बी। अब पी ऑफ वन की एक वैल्यू यहां से मिली ए प्लस बी, दूसरी वैल्यू यहां से मिली वन, तो मतलब आप कह सकते हो कि एक इक्वेशन मिल गई a plus b is equal to one. ये इक्वेशन मिल गई, क्या आपको समझ में आया? यस सर, कहीं कोई शंका मन में नहीं सर। क्या इक्वेशन मिली कि a plus b is equals to one. ये तो एक तरफ हो गया। अब जब आप x की वैल्यू रखेंगे टू तब क्या होगा, तो भाई p of to हो जाएगा, p of to हो जाएगा टू की power two hundred minus two into two की power one ninety nine plus two की power fifty minus two into two की power forty nine plus two square plus two plus one, यही होगा है ना। अब यहां पे यदि आप ध्यान से देखें तो ये क्या हो जाएगा सॉल्व करने पे, क्या आपको एक्चुअली टू की पावर टू हंड्रेड निकालने की जरूरत है? टू बी ऑनेस्ट नहीं, उसके बिना ही काम बन जाएगा कुछ इस प्रकार। देखो ये तो हो गया टू हंड्रेड, यहां पे देखो टू की पावर वन नाइनटी नाइन पहले से है, साथ में टू की पावर वन एक और आ गया। अब जब बेस सेम हो तो पावर क्या हो जाती है, पावर ऐड हो जाती है, तो यहां पे हो जाएगा टू की पावर टू हंड्रेड। क्या आपको ये समझ में आया मैंने क्या बोला? भाई जब बेस सेम हो तो पावर ऐड, तो एक सौ निन्यानवे प्लस एक हो जाएगा दो सौ। यहां पे भी ठीक वैसे ही है, तो टू की पावर फिफ्टी, यहां पे फोर्टी नाइन है और वन है, जब बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है, तो ये भी हो जाएगा टू की power fifty plus four plus two plus one. यदि आप ध्यान से देखें तो भैया इनकी पावर भी सेम है, बस साइन अलग है तो कैंसिल, इनका भी साइन अलग है तो कैंसिल। कुल मिला के क्या बचेगा, P of two, sir P of two आया सेवन के बराबर। ये तो एक तरीके से, कौन सा तरीका, हमारे एक्चुअल पॉलिनोमियल का। दूसरा जो डिवीजन वाला तरीका है जो कहता है कि भैया पी ऑफ एक्स होता है बराबर x minus one into x minus two into Q of x plus a x plus b. मतलब जब आप x minus one x minus two से डिवाइड करेंगे तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो कुछ ना कुछ रिमाइंडर आएगा ही।
एक्चुअल डिवीजन करने की जगह आपने रिमाइंडर रख दिया ताकि आप रिमाइंडर निकाल पाए। तो ये हो जाएगा टू माइनस वन चलेगा, यहाँ पे टू माइनस टू मतलब शून्य। ये क्यू ऑफ टू निकालने की जरूरत नहीं क्योंकि वैसे भी टू माइनस टू करने पे शून्य हो जाएगा, पूरा जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो हमारा आंसर जीरो ही आ जाएगा। प्लस यहाँ पे हो जाएगा टू ए, क्योंकि एक्स की जगह टू पुट कर रहे हैं आप, तो टू इंटू ए मतलब टू ए। कुल मिला के इस तरफ हो गया शून्य, क्योंकि टू माइनस टू हो गया शून्य, शून्य into this two would be शून्य, तो कुल मिला के बचेगा zero plus two A plus B. तो बेसिकली पी ऑफ टू क्या हो गया, पी ऑफ टू हो गया टू ए प्लस बी। तो आपके पास जो दूसरी इक्वेशन आई वो ये आई कि टू ए प्लस बी करने पे कितना मिलेगा आपको, सेवन मिलेगा। कितना मिलेगा, सेवन मिलेगा, ठीक है। चलिए अब इन दोनों इक्वेशन की मदद से आप ए और बी की वैल्यू निकाल सकते हैं और जैसे ही आप ए और बी की वैल्यू निकालेंगे आपको आपका जवाब मिल जाएगा, ठीक है। चलिए क्या करेंगे हम, ए और बी की वैल्यू निकालने के लिए दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे है a plus b is equal to या two A plus b equal to seven और a plus b equal to one, दोनों को माइनस कर दो, ठीक है, सिंपल। तो टू ए माइनस ए हो जाएगा ए, बी माइनस बी हो जाएगा जीरो और सेवन माइनस वन हो जाएगा सिक्स। अब यदि ए की वैल्यू है सिक्स तो बी की वैल्यू कितनी होगी, सर ए प्लस बी करने पे वन आ रहा है तो बी की वैल्यू हो जाएगी लाइक सिक्स प्लस बी की वैल्यू हो जाएगी वन, तो बी की वैल्यू हो जाएगी वन माइनस सिक्स मतलब माइनस फाइव, ठीक है। अच्छा ये ए और बी थे कहां पे, तो यदि आपको पूरा रिवाइज किया लाया जाए तो पी ऑफ एक्स का जो वो डिवाइजर वाला फॉर्म था वहां पे थे ए और बी। किस प्रकार कि भैया x minus two, x minus one और एक्स माइनस टू के साथ डिवाइड करने पे कुछ क्वोशंट मिलेगा और साथ ही साथ मिलेगा कुछ रिमाइंडर जो कि होगा ए एक्स प्लस बी। तो आपको ए की वैल्यू मिल गई और बी की वैल्यू मिल गई। अब आप चाहें तो इस ए और बी की वैल्यू के यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करके अपना रिमाइंडर निकाल सकते हैं जो कि होगा remainder is equals to six A minus five या फिर सिक्स एक्स माइनस फाइव। क्या आपको ये समझ में आया? जी सर। क्या किया आपने सर, पहले हमने इक्वेशन को सॉल्व किया, उसके बाद हमने यहाँ पे रिमाइंडर थ्योरम लगाई और अपने जवाब को प्राप्त किया। सिंपल क्वेश्चन है, बस खाली थोड़ा सा लेंदी है और बेसिकली आपकी अप्रोच अगर आपने एक बार सीख ली यहाँ पे, जो कि हमने किया कि पहले पी ऑफ एक्स को एक ये माना जो कि था divisor equal to dividend equal to divisor into quotient plus remainder. एक बार ये वाले फॉर्म से इक्वेशन लेके आए, एक बार इक्वेशन लेके आए हम हमारे ट्रेडिशनल फॉर्म से जहां पे पी ऑफ एक्स में इक्वेशन दी हुई थी। बस इन दोनों का यूज करके हमने आसानी से सवाल को सॉल्व कर लिया। क्या आपको ये समझ में आया? आपका यहाँ पे रिमाइंडर कितना आया, सिक्स एक्स माइनस फाइव, वो भी कैसे आया कि भैया ए एक्स प्लस बी से कंपेयर किया कि जो ए की वैल्यू सवाल में मिली है, बी की वैल्यू जो मिली है उसी का यूज करते हुए जवाब को मार्क करेंगे। तो option D six x minus five सबसे सही जवाब होगा। इसको हम यहाँ पे हाईलाइट कर देते हैं, लेकिन एक बार उससे पहले हमारे आदरणीय कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं भाई उनका जवाब क्या है।
उनका जवाब भी है ऑप्शन डी। देखो हरा टिक लग गया डी के आसपास, मतलब हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। जो पिछला क्वेश्चन था बेसिकली इतना टफ नहीं था, दिखने में आसान था लेकिन थोड़ा लेंदी था। अगर आपको पूरी ट्रिक पता होगी या फिर कैसे अप्रोच करना है इन सारे सवालों को वो पता होगा। चलिए अब क्या बोल रहा है यहाँ पे कि साइन 87 डिग्री, कक्षा दसवीं चैप्टर का नाम ट्रिग्नोमेट्री, वहां से आया सवाल कि sine 87 and cos 87 are the roots of equation x square minus b x plus c, then value of b square is. क्या करोगे आप सर? इक्वेशन के रूट से मतलब रूट्स की सारी प्रॉपर्टीज को फॉलो करेंगे। तो भाई रूट की कौन सी प्रॉपर्टी होती है सर? पहली तो ये कि सम ऑफ रूट्स होता है किसके बराबर? माइनस बी बाई ए के बराबर। तो सम ऑफ रूट्स होता है माइनस बी बाई ए, ठीक है। सम मतलब हो जाएगा इन दोनों का, तो भैया sine 87 degree plus cos 87 degree is equal to minus of minus b upon a की जगह पे वन। अब ये क्या हुआ सर? अगर हम देखें b होता है बेसिकली कोएफिशिएंट ऑफ x, तो यहाँ पे वही है माइनस बी है, और a होता है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, तो वो यहाँ पे वन है, तो हम कुछ कर नहीं सकते। <clears throat> अब दूसरा वाला होता है प्रोडक्ट, जो कि मल्टीप्लाई करने पे आता है। तो भाई प्रोडक्ट कहता है कि साइन 87 इंटू कॉस 87, ये कहां से आया sir? Alpha into beta is equal to c by a होता है, तो वहीं से हम लेंगे, तो इसका जवाब हो जाएगा c that is upon one. अब आप क्या करेंगे सर? हमको पूछा वैल्यू ऑफ बी स्क्वायर। अब जब बी का स्क्वायर करना है तो देखो यहां पे है हमारे पास sine 87 degree plus cos 87 degree is equal to minus minus होके हो जाएगा प्लस बी। और जब आप करेंगे बी का स्क्वायर तो आपको इस तरफ भी स्क्वायर करना पड़ेगा और इस तरफ भी स्क्वायर करना पड़ेगा। अब क्योंकि दोनों तरफ स्क्वायर होगा तो फिर आपके लिए काम आसान हो जाएगा। तो a प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा a square that is sine square 87 या साइन 87 का होल स्क्वायर लिख दीजिए, बात बराबर ही है, प्लस कॉस स्क्वायर 87 ये भी हो गया, plus two into plus two into sine 87 into cos 87, ये कहां से आया सर? A प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b, तो वही हम यहाँ पे कर रहे हैं, और इस तरफ हो जाएगा बी स्क्वायर क्योंकि वही हमें चाहिए। चलिए what is this sir? Sine square theta plus cos square theta, मतलब सेम एंगल हो और स्क्वायर हो तो उनको ऐड करने पे कितना आता है? वन आता है। Very good. Plus two into sine 87 into cos 87 की वैल्यू जस्ट ऊपर लिखी हुई है, देखो ध्यान से क्या बोली है आपने वैल्यू सर? सी के बराबर, तो यहां पे आप क्या लिखोगे? टू सी, और ऐसा करने पे कितना मिल रहा है आपको? बी स्क्वायर मिल रहा है। तो आपको मिला b square equals to one plus two c, ठीक है। आपको बी स्क्वायर की वैल्यू चाहिए थी, वही आपने बता दी कितनी, वन प्लस टू सी। यहां पे आप क्या करेंगे सर? वन प्लस टू सी के हिसाब से ऑप्शन बी को मार्क कर देंगे, यही हमारा फाइनल उत्तर होगा।
क्या एक बार कंप्यूटर जी को पूछ लें? सर बिल्कुल पूछ लेते हैं। कंप्यूटर जी का भी जवाब है option B one plus two C. तो मतलब यह सवाल यहाँ पे होता है हमारा समाप्त। अब हम करेंगे अगले प्रश्न की ओर रुख। अब अगला प्रश्न क्या बोल रहा है आपसे, let x be the greatest number by which we divide 366, 513 and 324। एक नंबर है x जो कि डिवाइड कर रहा है किसको, इन तीनों को, ठीक है, और डिवाइड करने पे क्या मिल रहा है, रिमाइंडर इज सेम, मतलब डिवाइड करने पे सेम ही रिमाइंडर मिल रहा है। आपको बताना है sum of digits of x, तो पहले x निकालो फिर उसकी डिजिट्स को सम करो, तब आपका जवाब आएगा। जरा यहां पे ध्यान देना। <clears throat> आपका सवाल क्या बोल रहा है आपसे कि देखो जब आप 366 को x से डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, कुछ क्वोशंट आ रहा है मान लो a, कुछ क्वोशंट आ रहा है और कुछ रिमाइंडर आ रहा है मान लो r। चलिए बहुत बढ़िया। सेकंड केस, जब आप 513 को डिवाइड कर रहे हैं x से, कुछ क्वोशंट आएगा b, ठीक है, और आपका रिमाइंडर आएगा r। तीसरा केस, जब आप 324 को डिवाइड कर रहे हैं x से, तो क्वोशंट आएगा c और रिमाइंडर आएगा r। कौन सा कॉन्सेप्ट है सर? इस कॉन्सेप्ट का नाम है कि भैया dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. क्या आपको ये समझ में आया? यदि आप इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रख के अपने सवाल को पूरा सॉल्व करेंगे तो आपको आसानी से उत्तर मिलेगा, ठीक है। चलिए अब आप क्या कर सकते हैं सर, इन सबको माइनस करके हम इक्वेशंस पता लगा सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। सबसे पहले अगर मैं माइनस करूं तो जब मैं 336 माइनस 324 करूंगा मुझे क्या मिलेगा सर? आपको मिलेगा x A plus R, X A plus R minus X B minus R, क्योंकि जो माइनस कर रहे हैं आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो माइनस साइन दोनों के पास जाएगा, तो एक्स सी, सॉरी बी नहीं C, X C would be equal to कितना, X C would be X C minus R. अब अगर आप ध्यान से देखें तो एक प्लस आर एक माइनस आर है, तो इन दोनों को माइनस करने पे 6 में से 4 गया 2, 42 is equals to X of A minus C. क्या आपको यह समझ में आया? ठीक ऐसे ही इसका क्या तात्पर्य है सर? इसका तात्पर्य बहुत सिंपल है कि डिवाइड करने पे 42 आ रहा है एज योर आंसर। ऐसे ही जब आप 366 और 513 को माइनस करेंगे आपको क्या मिलेगा सर? 513 में से जब हम 366 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा X B plus R minus X A minus R. ये क्या हुआ? सब्ट्रैक्ट हो गया भैया, 513 में से 336। सीक्वेंस का इतना प्रॉब्लम नहीं, सीक्वेंस आप 19-20 कर सकते हैं, लेकिन सब्ट्रैक्शन करते समय नेगेटिव ना है, इसका बेसिकली हमें ज्यादा ध्यान रखना है। चलिए तो भाई 13 में से 6 गया तो 7 बचेगा, 50 में से 36 गया तो कितना बचेगा सर? शायद 147 आएगा इसका आंसर, एक बार चेक कर लेना भाई साहब। 513 माइनस 366, पाँच की जगह चार, ग्यारह की जगह दस और ये हो जाएगा तेरह। तेरह में से छह गया सात, दस में से छह गया चार, चार में से तीन गया एक, तो यहाँ पे हो जाएगा 147। वेरी गुड। चलिए ये कैसे आया सर? यहाँ पे भी x कॉमन ले लेंगे तो आपके पास बचेगा b माइनस ए, क्योंकि r और पॉजिटिव और नेगेटिव कैंसिल हो जाएंगे। तीसरा केस 513 माइनस 324, यहां पे भी क्या होगा सर? वही जो अब तक हुआ है कि भैया x b प्लस आर में से माइनस होगा क्या? में से माइनस होगा minus of X C minus R, दोनों चीजें माइनस। चलिए 513 में से 324 माइनस किया सर, 13 में से 4 गया तो 9 बचेगा, 50 में से 32 गया तो 189 बचेगा। 189 equals to X into B minus C, यही होगा। एक बार आप चाहें तो डिवीजन चेक कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन चेक कर सकते हैं। तो भाई 513 माइनस 324 ये हो जाएगा यहाँ पे 50 और यहाँ हो जाएगा 13, 9, 50 में से 32 गया तो ठीक है 189 सही है। अब देखो यहाँ पे आपको अब सवाल भूल के कॉन्सेंट्रेट कहां करना है इस बात पे कि जब आपने 42 को x से डिवाइड किया तो आपका जवाब आया a माइनस सी, ठीक है। 42 को जब आप x से डिवाइड करेंगे जवाब कितना आएगा a माइनस सी। उसके बाद 147 को भी आप जब x से डिवाइड करेंगे आपका जवाब आएगा कितना b माइनस ए। उसके बाद आप जब 189 को x से डिवाइड करेंगे आपका जवाब आएगा b माइनस सी। इन सेंटेंसेस का क्या मतलब है सर? इनका मतलब है कि x से डिवाइड करने पे इन तीनों को कुछ ना कुछ आंसर आ रहा है, अर्थात ये तीनों x से डिविजिबल हैं, अर्थात x इन तीनों का HCF है। x क्या है इनका? HCF है। तो इसको यूज करके अब हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे। कैसे फाइंड करेंगे वो पहले थोड़ी स्क्रीन क्लियर कर लेते हैं ताकि हम आसानी से लिख पाए। तो चलिए अब हमें निकालना है x। x क्या वैल्यू है सर? x वो वैल्यू है जो कि इन तीनों को डिवाइड कर रहा है। इन तीनों को डिवाइड कर रहा है मतलब तीनों को क्या है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। क्योंकि फैक्टर क्या होता है भैया? सर फैक्टर का मतलब है जो कि इनको डिवाइड करे, है ना, तभी आप उसको कहते हो फैक्टर। तो जब आप कह रहे हो कि x फैक्टर है 42 का मतलब x वो नंबर है जो 42 को डिवाइड कर रहा है, जैसा कि हम यहाँ पे दिख भी रहे हैं। तो बेसिकली अब आप निकालेंगे HCF of HCF of 42, 147 and 189। इन तीनों का जो HCF होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा, वही हमारे x की वैल्यू होगी। सिंपल, सरल, सुंदर, स्वच्छ। चलिए, और ऐसा हम किस बेसिस पे बोल रहे हैं कि x भैया तीनों को डिवाइड कर रहा हो, तीनों को डिवाइड कर रहा है मतलब कुछ ना कुछ कॉमन है तभी डिवाइड कर रहा है। चलो 42 के फैक्टर्स हो जाते हैं आपके 7 इंटू सिक्स, जिसको आप कैसे लिख सकते हैं भैया? 7 इंटू सिक्स मतलब 7 इंटू थ्री इंटू टू, सात या इक्कीस, इक्कीस दूनी। 147 के जब आप फैक्टर्स निकालोगे, एक तो आएगा 7, ठीक है, फिर बचेगा 21 जो कि होता है 3 इंटू सेवन, तो seven into seven into three, forty nine into three करने पे आता है one forty one eighty nine के फैक्टर्स भी निकालोगे तो एक तो होगा सेवन, क्योंकि सेवन से डिविजिबल है, कितना बचेगा सर, सेवन टू जा फोर्टीन और साथ में बचेगा यहाँ पे फोर्टी नाइन, तो आ, कितना सर यहाँ पे बचेगा ट्वेंटी सेवन, जो कि होता है थ्री इंटू कितना, three into three into three है ना, यही होगा। Three twenty seven into seven करने पे आता है one eighty nine, twenty seven होता है किसका क्यूब, थ्री का क्यूब। तो यदि आप ध्यान से देखेंगे एचसीएफ में क्या होता है सर, जो तीनों के पास हो वो आएगा कॉमन, तो तीनों के पास एक थ्री और एक सेवन तो है ही, ज्यादा भी है किसी के पास पर इतने तो है ही बेसिकली। तो आपका एचसीएफ हो जाएगा, आपका एचसीएफ हो जाएगा 21, मतलब बेसिकली x की वैल्यू हो जाएगी 21। 21 वो नंबर है जो इन तीनों को डिवाइड कर रहा है, 21 भी वही नंबर है जो इन तीनों को डिवाइड करने पे सेम रिमाइंडर दे रहा है, क्योंकि ये जो हमारे पास रिजल्ट आया ये उन्हीं तीन इक्वेशन की मदद से आया था, उन्हीं तीन नंबर्स की मदद से आया था। लेकिन हमें यहाँ पे x नहीं पूछा है, हमें यहाँ पे क्या पूछा है, सम ऑफ डिजिट्स पूछा है, तो मतलब टू प्लस वन करना पड़ेगा जो कि हो जाएगा थ्री के बराबर। तो हमारा जवाब यहाँ पे होना चाहिए थ्री, माने ऑप्शन ए। क्या आपको ये समझ में आया? आसान था ये? यस सर, काफी आसान, बट लेकिन कॉन्सेप्ट समझने के बाद आसान। तो कॉन्सेप्ट क्या था, पहले आपने इन तीनों को डिवाइड करने वाला जो नंबर था x, उसका कॉमन रिमाइंडर से इक्वेशन बनाई, फिर कॉमन रिमाइंडर को एलिमिनेट करते हुए तीन नई इक्वेशन लाए। उन नई तीन इक्वेशंस का क्या सार निकला कि वो तीनों डिविजिबल हैं x से, जो तीन नंबर्स हैं उन्हीं की मदद से हमने निकाला एचसीएफ जो कि था x की वैल्यू के बराबर। फिर निकाला हमने सम ऑफ डिजिट्स, तो डिजिट को ऐड करने पे आया 21। एक बार हम क्या करेंगे, कंप्यूटर जी से पूछ लेंगे, उनका जवाब भी है ऑप्शन ए थ्री, तो मतलब यहाँ पे यह सवाल हो जाता है समाप्त। हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब if a number m is divided by five leaves remainder two, तो m divided by five and leaves remainder two, अर्थात यदि मैं मैथमेटिकल टर्म्स में लिखूं तो m is equal to five a plus two, यही होगा। Yes sir. Another number n, दूसरा नंबर है n, इसको भी डिवाइड किया जा रहा है फाइव से, तो रिमाइंडर आ रहा है फोर, तो मतलब n जब इसको आप डिवाइड कर रहे हैं फाइव से, क्वेश्चन आएगा b और रिमाइंडर आएगा फोर। ये मैंने किस हिसाब से लिखा, तो बचपन में हमने पढ़ा है कि भैया dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. हालांकि मुझे क्वेश्चन और रिमाइंडर नहीं पता, क्वेश्चन नहीं पता दोनों केसेस में, बिकॉज m और n नहीं पता, तो क्वेश्चन कहां से पता होंगे। अब आपसे क्या बोल रहा है, जब आप m प्लस एन को डिवाइड करेंगे, तो चलिए m प्लस एन को डिवाइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, पहले m प्लस एन करना पड़ेगा। तो जब आप इस तरफ m प्लस एन करेंगे तो आपको क्या मिलेगा सर, यहाँ तो हो जाएगा सीधे सीधे m प्लस एन, लेकिन भैया एडिशन अगर इस तरफ होगा तो दूसरी तरफ भी करना पड़ेगा, तो वहाँ पे हो जाएगा five A plus two plus five B plus four. इसको आप थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो m प्लस एन हो जाएगा five A plus five B plus six. अब क्योंकि हमें फाइव से डिवाइड करना है तो चलिए यहाँ तो आपने m प्लस एन को फाइव से डिवाइड कर दिया, इस तरफ अगर आपको फाइव से डिवाइड करना है तो क्या होगा सर, यहाँ five A plus five B already है, ये दोनों फाइव से डिवाइड हो जाएँगे, हालाँकि छह फाइव से डिवाइड नहीं होगा, और हमसे सवाल में बोला भी नहीं कि पूरा डिवाइड करो, हमसे तो रिमाइंडर पता लगाने को बोला है। तो सर क्या छह रिमाइंडर होगा? नहीं, क्योंकि छह के अंदर एक पाँच छुपा है, तो भैया पाँच प्लस एक हो जाएगा। अब यदि आप इसको फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये पूरा तो हो जाएगा फाइव से डिवाइड, भाई फाइव ए है, फाइव बी है, प्लस फाइव है, तीनों वैल्यूज फाइव से डिविजिबल है, जो वन है वो फाइव से डिवाइड नहीं हो पाएगा और वो छूट जाएगा एज योर रिमाइंडर। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, आपका रिमाइंडर क्या होगा, आपका रिमाइंडर होगा वन, जो कि है ऑप्शन ए। कैसे पता लगाया आपने, पहले आपने m की कंडीशन देखी, फिर आपने n की कंडीशन देखी, फिर दोनों को ऐड करके क्या नतीजा मिल रहा है उसे देखा, उसके बाद आपने सॉल्व करते हुए ये पता लगाया कि भैया रिमाइंडर कितना बच रहा है, फाइनली वन बच रहा है, क्योंकि बाकी सारी वैल्यूज तो फाइव से डिविजिबल हो रही है। पहले छह था लेकिन आपने छह में से पाँच बाहर निकाल के एक को अलग कर दिया, तो पाँच अलग एक अलग, क्योंकि पाँच डिविजिबल है एक नहीं, इसलिए उसको आपने अलग निकाल दिया। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नहीं सर। एक बार कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं, भाई उनका जवाब भी है ऑप्शन ए, मतलब यहाँ पे हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर और अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़े। अब अगला प्रश्न है हमारा यहाँ पे कि यदि अल्फा और बीटा जीरोस हैं, अल्फा और बीटा क्या है, अल्फा और बीटा जीरोस है आपके पॉलिनोमियल के, तो आपको बताना है, आपको ये बताना है कि भैया what is the value of k such that alpha square plus beta square plus alpha beta is equal to इक्कीस बटे चार। तो देखो कितना घुमा के पूछा है सवाल कि अल्फा बीटा जीरोज हैं, वहाँ से आप उठाइए अल्फा और बीटा इसमें पुट कीजिए, उसके बाद अल्फा बीटा की वैल्यू निकालिए, तब आपको के की वैल्यू मिलेगी। काफी सारी मेहनत है पर हम कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए देखो ऐसे सवाल में कभी भी डरने की जरूरत नहीं कि आपको के भी पूछा है, यहाँ पे भी कुछ इतना दिया हुआ है, जितने बेसिक्स आपको स्ट्रांग है उतने ही आप ट्राई कीजिए, उतना ही आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, बाकी अपने आप आपको जवाब मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू आपको पता है कितनी होगी, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू सर वो हो जाएगी माइनस फाइव अपॉन टू। कितनी?
Minus five upon two. ठीक है, कैसे आपको पता सर? अल्फा प्लस बीटा होता है सम ऑफ रूट्स, और सम ऑफ रूट्स होता है माइनस बी बाई ए के बराबर, जिसमें बी होता है एक्स का कोएफिशिएंट। तो यहाँ पे है माइनस फाइव अपॉन टू जो कि है ए का कोएफिशिएंट। चलिए अब यहाँ पे अल्फा, यदि आपको स्क्वायर करना है, क्योंकि यहाँ पे देखो अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर पूछा है, तो इनका भी स्क्वायर करना पड़ेगा। तो इनका स्क्वायर करोगे तो आपको क्या मिलेगा सर? अल्फा प्लस बीटा का whole square would be equal to minus five upon two का होल स्क्वायर। ठीक है, अल्फा प्लस बीटा का whole square would be equal to minus five upon two का होल स्क्वायर। अब what is alpha plus beta का होल स्क्वायर? तो सर वो हो जाएगा alpha square plus beta square, क्योंकि a square plus b square लगेगा, प्लस हो जाएगा साथ में टू अल्फा बीटा, और इस तरफ हो जाएगा माइनस फाइव मतलब ट्वेंटी फाइव और टू का स्क्वायर मतलब फोर। अब या तो इंसान यहां से alpha square plus beta square की वैल्यू निकाले, इसको वहां बेच के, फिर इसको वहां पे रिप्लेस करे, फिर सॉल्व करे, या फिर या फिर आप क्या कर सकते हैं, देखिए alpha square plus beta square, ये जो टू अल्फा बीटा इसको मैं ब्रेक कर रहा हूं alpha beta plus alpha beta. What is two alpha beta sir? Basically alpha beta alpha beta दो बार, तो आपने यहां पे दो बार लिख दिया, और ये सब है किसके बराबर, पच्चीस बटे चार के बराबर। इसमें से यदि आप ध्यान से देखें और अपने प्रश्न से मैच करें तो alpha square plus beta square plus alpha beta, इनकी वैल्यू आपको दी हुई है, तो क्या हम इनकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दें कि alpha square plus beta square plus alpha beta is equal to two twenty one by four. तो यहां पे आ जाएगा ट्वेंटी वन बाय फोर इस ब्रैकेट की जगह, प्लस है अल्फा बीटा, और ये सब मिला के हैं ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर के बराबर। व्हाट इज अल्फा बीटा? तो सर अल्फा बीटा हो जाएगा twenty five upon four minus twenty one upon four. ये आपने क्या किया, सब्ट्रैक्ट किया, क्योंकि ट्वेंटी वन अपॉन फोर को वहां भेजेंगे तभी अल्फा बीटा की वैल्यू मिलेगी। तो 25 में से 21 गया तो 4 बचेगा, नीचे अपॉन चार equal to one. Alpha beta हो गया वन के बराबर। और अल्फा बीटा निकालने का एक और तरीका है, that is product of roots होता है सी बाय ए के बराबर। तो जब अल्फा बीटा की वैल्यू है वन तो सी बाय ए, क्योंकि ए की वैल्यू है वन, देखो सॉरी ए की वैल्यू कितनी है, टू है, है ना, क्योंकि क्या होता है ए, ए होता है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट जो कि यहां पे है टू। तो व्हाट इज सी की वैल्यू, तो सर ये टू वहां चले जाएगा तो सी की वैल्यू हो जाएगी two. C is nothing but K यहां पे, तो के की वैल्यू हो जाएगी बेसिकली टू। कितनी हो जाएगी के की वैल्यू, के की वैल्यू हो जाएगी टू, दैट इज ऑप्शन सी। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में नहीं सर। क्या किया आपने, आपने यहां पे बुद्धिमत्ता का उपयोग करते हुए अपने सवाल को जितना आसानी से हो सकता था उतनी आसानी से सॉल्व करने का प्रयास किया। ना कोई वैल्यू सब्स्टिट्यूट की, ना कुछ और मेहनत, केवल आपने सीधे सीधे application of concept, very basic concept of sum of roots use करते हुए अपना जवाब निकाला कि के की वैल्यू आएगी टू। बट क्या अकेले हमारे बोलने से के की वैल्यू आ जाएगी टू? नहीं सर, ये आदरणीय जो बड़ी सी स्क्रीन महोदय है जिनके कंप्यूटर जी, उनसे भी पूछना पड़ेगा, उनका जवाब भी है सी टू, तो वही हमारा जवाब होगा। अब हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और फिर मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब अगला प्रश्न क्या बोल रहा है आपसे कि यदि x y upon x plus y is equal to x z upon x plus z and y z upon y plus z is equal to c, तो आपको बताना है what is the value of x. अब जरा इस सवाल को देखना, दिखने में काफी आसान है पर लेकिन केवल एक ट्रिक यहां पे हम यूज करेंगे और आपको आपका जवाब मिल जाएगा। वो ट्रिक कौन सी है तो जरा उसको ध्यान से देखना। पहली बात तो इसमें यहां पे ए पे भी फोकस मत करो, आपका पूरा ध्यान लगा दो केवल इस पे, that is x y upon x plus y पे। क्या ऐसा कोई तरीका है जिससे आप x y upon x plus y को थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख पाए? तो यदि आप ध्यान से देखें और इन दोनों पक्षों को, न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को, दोनों को यदि आप क्या करें एक्स वाई से डिवाइड करें तो आपको क्या मिलेगा? तो ऊपर हो जाएगा x y upon x y, नीचे हो जाएगा एक्स अपॉन एक्स वाई क्योंकि आपने एक्स वाई से डिवाइड किया, plus y upon x y. अब यदि आप दिमाग में ये सोच रहे हैं कि सर ऊपर तो एक ही बार डिवाइड हुआ, नीचे दो बार डिवाइड हुआ, ये बराबर कैसे हुआ? तो प्रभु एडिशन था इसलिए आपने अलग अलग कर लिए, और ऊपर सिंगल वैल्यू था इसलिए सिंगल वैल्यू रह गया। ऊपर बचा आपके पास वन, नीचे बच गया one upon y plus one upon x, ठीक है। और इस ये किसके बराबर है? ये बराबर है ए के। अब यदि इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें, यदि इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलेगा? तो सर वन अपॉन ए मिलेगा one upon x plus one upon y के। क्या आपको ये समझ में आया कि किस तरीके से आपने अपने एक्चुअल क्वेश्चन को सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखा? एक बार दोबारा देख लेते हैं। हमारे पास था x y upon x plus y, हमने दोनों को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एक्स वाई से डिवाइड किया। सिंप्लीफाई करने पे हमें जवाब मिला कि जो हमारा एक्चुअल क्वेश्चन था वो बेसिकली था किस फॉर्म में, कि one upon x plus one upon y is equal to one upon a के बराबर है। क्या बोला मैंने? One upon x plus one upon y is equal to one upon a. अब इसी के साथ अगर हम दूसरे पार्ट को चेक करें तो वो हो जाएगा one upon x plus one upon z is equal to one upon b.
ऐसे ही जब आप तीसरे पार्ट को सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिलेगा one upon y plus one upon z is equal to one upon c. क्या आपको यह समझ में आया? अब क्योंकि आपको x चाहिए तो आपको y और z को एलिमिनेट करना पड़ेगा। वो आप कैसे करेंगे? तो सर यहाँ पे y प्लस जेड यहाँ पे दिया हुआ है, तो अगर हम ऊपर दोनों वाली इक्वेशन से इनको वैल्यू निकाल पाए तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो मैं ऊपर की दोनों इक्वेशन को ऐड कर रहा हूं, तो one upon x plus one upon y plus one upon x plus one upon z, इनको ऐड किया मैंने तो मुझे क्या मिला सर? आपको मिला one upon a plus one upon b, ठीक है, क्योंकि जब आपने एल एच एस ऐड किए तो आपको आर एच एस भी ऐड करने पड़ेंगे। यहां पे वन अपॉन एक्स और वन अपॉन एक्स को जब आप साथ में जोड़ देंगे तो वो हो जाएंगे टू अपॉन एक्स, और one plus y upon one plus z यहां पे एज इट इज रहेगा, और ये हो जाएगा one upon a plus one upon b. अब आप चाहें तो one upon y plus one upon z की वैल्यू भी रिप्लेस कर सकते हैं। कैसे सर? ये जो one upon y plus one upon z है ये हूबहू मैच कर रहा है इधर के one upon y plus one upon z से, और ये बराबर है वन अपॉन सी के, तो यहां पे भी रिप्लेस हो सकता है। तो two upon x plus one upon c would be equal to one upon a plus one upon b. तो बिना ज्यादा को सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन एडिशन किए इजीली हमने y और z को एलिमिनेट कर दिया हमारे पूरे क्वेश्चन से। कुल मिला के कहानी बची कि भैया two upon x would be equal to कितना sir? One upon a plus one upon b minus one upon c. अब आप चाहें तो इनमें से किसी को भी सिंप्लीफाई करके या इन तीनों का एलसीएम लेके x की वैल्यू बता सकते हैं। तो टू अपॉन एक्स फिलहाल के लिए हम लिख रहे हैं। यहां पे जब आप एलसीएम लेंगे तो ए बी सी ही हो जाएगा आपका एलसीएम। तो अब इसके पास ए है तो बी सी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसके पास बी है तो ए सी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसके पास सी है तो ए बी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब आप ऐसा करेंगे तो B C plus A C minus A B हो जाएगा होल अपॉन, अब देखो ए था आपने बी सी से मल्टीप्लाई किया तो ए बी सी हो गया, ठीक है, बी था आपने ए सी से मल्टीप्लाई किया तो ए बी सी हो गया, और सी था आपने ए बी से मल्टीप्लाई किया तो ए बी सी हो गया। एक्स की एग्जैक्ट वैल्यू पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ी सी मेहनत और एक्स जाएगा उस तरफ, ये पूरे आएंगे इस तरफ, तो twice A B C, twice A B C upon B C plus A C minus A B होगा आपके एक्स की वैल्यू।
जो कि आपको यहाँ पे दिख रही है ऑप्शन बी में विच इज़ बी सी नहीं ऑप्शन बी में क्या होगा यहाँ पे? A B C plus A C minus A B ठीक है? वो वाला ऑप्शन है क्या हमारे पास यहाँ पे देखो तो sir two A B C minus A B वाला, ये वाला ऑप्शन है तो यही हमारा जवाब होगा option A that is B C plus A C minus A B ठीक है? एक बार हम कंप्यूटर जी से और पूछ लेते हैं, उनका जवाब भी है option B that is B C plus A C minus A B तो B C plus A C minus A B हमारा जवाब होगा। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर कैसे सॉल्व किया आपने? देखो अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो ट्रिक थी आपकी वो यही थी कि भैया किस तरीके से आपको एक्चुअल यहाँ पे आपके क्वेश्चन को सिंप्लीफाइड वे में चेंज करना है। और उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, किस तरीके से आपने एक्स वाई से डिवाइड किया आपके सारे टर्म्स को और फिर आपका जवाब आया। फिर तो एडिशन सब्ट्रैक्शन करके आपने फाइनल उत्तर निकाल दिया जो कि था BC plus AC minus A B आपके डिनोमिनेटर में, न्यूमरेटर में था टू ए बी सी। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। चलिए स्क्रीन करेंगे क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब अगला प्रश्न क्या बोल रहा है आपसे कि if m and n are roots of x square minus p x plus q, क्या है भैया एम और एन? तो सर एम और एन रूट्स हैं किसके? X square minus p x plus q equal to zero के। तो आपको बतानी है वैल्यू किसकी? P cube minus three P Q की बतानी है। चलिए ये तो हम कर सकते हैं। अब सबसे पहले तो हम निकालते हैं एम और एन की वैल्यू क्या होगी भैया, तो सर एम प्लस एन हो जाएगा, that is sum of roots करने पे माइनस बी अपॉन ए, जहां पे माइनस बी होता है यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट और ए होता है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, क्योंकि एक्स बी जो है वो ऑलरेडी नेगेटिव है तो आपने माइनस साइन दो बार लगाया, तो मतलब ये हो गया कुल मिला के एम प्लस एन पी के बराबर, मल्टीप्लाई करने पे आता है सी बाय ए जो कि हो जाएगा Q by one, that is Q. अब आपको चाहिए क्या सर? हमें चाहिए यहां पे P cube minus three P Q, ठीक है। What is P cube? तो सर पी की वैल्यू है एम प्लस एन, तो चलिए एम प्लस एन का होल क्यूब, ठीक है, minus three into m plus n और यहां पे क्यू की जगह हो जाएगा एम एन, ठीक है। अब जरा आप यहां पे थोड़ा सा अगर इस पे ध्यान दें तो चलिए ये तो हो जाएगा m प्लस एन का whole cube minus three m n को मैं आगे लिख रहा हूं, अंदर लिख रहा हूं m प्लस एन। अब आप चाहें तो m प्लस एन के होल क्यूब को जब आप ओपन करेंगे तो वो हो जाएगा a cube plus b cube plus three a b that is three m n into m plus n. ये हो गया आपका कौन ओपन, ए प्लस बी का होल क्यूब, साथ ही में माइनस है यहाँ पे थ्री एम एन और एम प्लस एन, ठीक है। तो ये हो गया पॉजिटिव। तो देखो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव और दोनों एग्जैक्टली बराबर एक दूसरे के, तो मतलब ये दोनों क्या हो जाएंगे, सीधे सीधे कैंसिल हो जाएंगे। कुल मिला के आपके पास जवाब बचेगा m cube plus n cube. क्या आपको ये समझ में आया? कहीं कोई शंका मन में? क्या आएगा जवाब? M cube plus n cube आपका जवाब होगा, जो कि है ऑप्शन ए। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नहीं सर, आसान था प्रश्न, बस केवल पी और क्यू की वैल्यू निकालनी थी, उन्हें सब्स्टिट्यूट करना था और अपने मस्तिष्क का भरपूर इस्तेमाल करके ये चेक करना था यहाँ पे कौन सी आइडेंटिटी लग रही है। जैसे ही हमने आइडेंटिटी का यूज किया हमारा प्रश्न तो और आसान बन गया और जवाब आ गया m cube plus n cube. अब हम क्या करेंगे, एक बार कंप्यूटर जी से और पूछ लेंगे, उनका जवाब भी है ऑप्शन ए, तो मतलब हमारा जवाब सही है। स्क्रीन हम कर सकते हैं यहाँ पे क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर, लेकिन उससे पहले आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, क्योंकि ये पड़ाव आ रहा है हमारा एंड की तरफ, तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट जानकारी है स्टूडेंट्स वो है हमारी वेबसाइट के बारे में। भाई Magnet Brains की वेबसाइट अब हमने आपके लिए बिल्कुल ओपन कर दी है, free to access, free for all. हर वो विद्यार्थी जो पढ़ना चाहता है, अपने एग्जाम्स की तैयारी करना चाहता है, वो बिना एक भी रुपया पे करे, बिना कोई भी पैसा पे करे, बस केवल अपनी हमारी वेबसाइट पे जाके, अपनी मतलब आपकी और हमारी वेबसाइट पे जाके पढ़ाई कर सकता है बिना कोई भी सब्सक्रिप्शन लिए। आपको बस वेबसाइट पे जाना है, जो भी चीज आप पढ़ना चाहते हैं उसके टैब पे क्लिक कीजिए। उदाहरण के तौर पे आप NTSE पढ़ना चाहते हो तो भाई NTSE के टैब पे क्लिक कीजिए, आपको NTSE से संबंधित जितने सब्जेक्ट हैं और उसके जो भी वीडियोस बनते हैं वो सब एक ही जगह पे मिल जाते हैं। उदाहरण के तौर पे आप मैथ्स पढ़ना चाहते हैं NTSE का, तो अब यहाँ पे आइए। मैथ्स में आपको हर एक चैप्टर के सेशंस, किस चैप्टर में कितने सेशन हैं, उन सेशंस की क्या ड्यूरेशन है, क्या उन सेशन में कवर किया गया है, एक लिस्ट वाइज फॉर्मेट में आपको मिल जाता है। तो जो कई बार होता है हमारे स्टूडेंट्स के साथ कि उन्हें इतने सारे सेशंस के बीच में अपने काम के सेशन नहीं मिल पाते और वो हमें फिर मैसेज करते हैं या फिर ईमेल करते हैं, जिनका जवाब हम देने का प्रयास करते हैं, परंतु जवाब आने में थोड़ा डिले भी हो जाता है क्योंकि बहुत सारे क्वेरीज आते हैं। इसीलिए हमने यहाँ पे वेबसाइट डिजाइन कर दी है जहां पे आपके हर सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा, आपको किसी से कुछ पूछने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जो भी सेशन आप पढ़ना चाहते हैं केवल जाइए, वॉच now के टैब पे क्लिक कीजिए, आपको यहाँ पे सेशंस मिल जाएंगे। उन सेशंस में क्या पढ़ाया गया है, same teachers delivering same quality content and that too free of cost. वही टीचर्स वही कंटेंट, वो भी बिना किसी रुपए को पे किए हुए। आपको कुछ भी पे नहीं करना है, हमें केवल पढ़ाई करनी है, अपने एग्जाम पे फोकस करना है और लाइफ में आगे बढ़ना है।
और एक और अनाउंसमेंट है आपके लिए, तो आपको पता है हमारा हिंदी मीडियम चैनल भी अब एक्टिव हो गया है, जहां पे हमारे स्टूडेंट जो कि हिंदी मीडियम के हैं वो भी आसानी से ज्ञान अर्जित कर सकते हैं, पूरी पढ़ाई कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, Magnet Brains हिंदी जो हमारा चैनल है इसे सब्सक्राइब करना है, मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाना है, ताकि हर वो व्यक्ति जो पढ़ना चाहता है उसके लिए भाषा कभी भी कोई बैरियर ना बने, कोई भी रुकावट ना बने और वह अच्छे से पढ़ाई करे, जीवन में आगे बढ़े और हम सब सक्सेसफुल इंसान बने। ठीक है, चलिए ये आपको एक छोटा सा काम करना है हमारा। And with this we come to the end of our session. इस सेशन में हमने क्या किया, तो बेसिकली हमारा जो 100% फ्री कोर्स है NTSE का वो हम पढ़ रहे थे, जहां पे हमने SAT part stage 1 of NTSE के लिए जो 2015-16 के सवाल थे उन्हें कवर करने का प्रयास किया। बहुत सारे क्वेश्चन हमने सॉल्व किए, अगले सेशन में हम और भी करेंगे। बस आपको क्या करना है, रेगुलरली प्रैक्टिस करनी है। एंड छोटी सी रिक्वेस्ट, प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड यस वीडियो को शेयर जरूर करें, बिकॉज हमारा जो अल्टीमेट गोल है कि इस भारत देश का हर विद्यार्थी जो पढ़ना चाहता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सके, हमारे साथ जुड़ सके। उसमें आप हमारे सबसे बड़े सूत्रधार हैं, आप हमारे सबसे बड़े मित्र हैं। कृपया इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, ताकि वो भी Magnet Brains के थ्रू पढ़ पाएं। अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon.